आप सीखते हैं यहाँ पर बिल्कुल शुरुआत से बहुत ही इजी तरीके से english पढ़ना और लिखना, english की स्पेलिंग्स को सही लिखना, करेक्ट लिखना, उसके रूल सीखते हैं। किस तरीके से इजी तरीके से english को हम पढ़ पाएँ, जहाँ पर रूल ना लगे तो उन इस english की स्पेलिंग्स को हम लिख पाएँ, तो वो सभी आप बिल्कुल शुरुआत से ज़ीरो लेवल से यहाँ पर सीख रहे हैं। तो जो पिछली क्लासेस थी वहाँ पर मैंने जो वाउल लेटर्स है और कॉन्सोनेंट लेटर्स है, यानी कि जो स्वर और व्यंजन है, उनका उच्चारण मैंने एक एक जितने भी लेटर्स है एक एक सिंगल सिंगल या डबल आ रहे हैं, पेयर में आ रहे हैं, जोड़ों में आ रहे हैं, तो वहाँ पर उनका साउंड मैंने एकदम कंप्लीट जो साउंड है जितना भी उनका प्रोनाउंसिएशन उच्चारण वो बताया एग्जाम्पल्स के साथ। अगर आपने वो जो साउंड्स वाली क्लास है यानी कि प्रोनाउंसिएशन वाली क्लास है कॉन्सोनेंट और वाउल्स लेटर्स की, तो वो क्लास आप देख सकते हैं। अगर नहीं देखी है तो इस, इस क्लास के लास्ट में आपको वो क्लास मिल जाएगी, तो उसको देखकर आप सिंगल लेटर का प्रोनाउंसिएशन सीख सकते हैं। तो आज की जो क्लास रहेगी इस पे फोकस रहेगा english Spelling Rules. इसमें क्या है कि मोस्ट important rule को हम डिस्कस करेंगे जिसमें क साउंड रहेगा, यानी ये जो के दे रखा है ना, के इसका साउंड क रहता है हिंदी में, जो क बोलते हैं वो साउंड रहता है। इसकी स्पेलिंग के रूल, अब इसकी स्पेलिंग के रूल कैसे, कई बार क्या होता है कि आपको जो है सी आ, कोई स्पेलिंग में लिखना हो या फिर पढ़ना हो, पढ़ना हो तो ठीक है आप क पढ़ देंगे, लेकिन लिखने में जब english की सही स्पेलिंग तो हमको कैसे पता चले, क्योंकि सी को भी हम क पढ़ते हैं, के को भी हम क पढ़ते हैं, तो हमें कैसे पता चले कि हम उस स्पेलिंग में सी लिखें या के लिखें या फिर सी के लिखें, क्योंकि सी के को भी हम क पढ़ते हैं, या फिर हम के ई लिखें क्योंकि के ई को भी क पढ़ते हैं, तो कैसे पता चले। एक और है कि शुरुआत में सी और के लिख देते हैं, शुरुआत में सी और के आ जाता है किसी भी स्पेलिंग में, तो दोनों का उच्चारण क रहता है, तो हमको कैसे पता चलेगा कि हम सी लिखें या के लिखें। सारे कंफ्यूजन आपके दूर हो जाएंगे कि कहाँ हम सी लिखें, के लिखें, सी के लिखें, के ई लिखें, क साउंड के लिए, क प्रोनाउंसिएशन के लिए, क उच्चारण के लिए। एक एक करके रूल देख लेते हैं, चार या पांच रूल रहेंगे, इसके बाद में आपका सारा कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। नंबर वन पे जो रूल है उसको देखें, यानी कि के जब आता है एंड में, के लिखा आएगा, अब के होगा या सी के होगा, सभी को हम क तो पढ़ेंगे, उच्चारण तो क रहेगा। अगर लास्ट में आएगा तो हमको कैसे पता चले कि के हम लिखें क साउंड के लिए। इसका रूल है कि क sound after long vowel sound, मतलब कि क जो है साउंड अगर वाउल साउंड होते हैं, वाउल का साउंड होता है, उच्चारण होता है, प्रोनाउंसिएशन रहता है, लॉन्ग होता है, उच्चारण भी लंबा रहता है। अब कैसे रहेगा, एग्जाम्पल के थ्रू आप समझेंगे।
पहली चीज़ तो ये, अब कैसे ये, जैसे कि यहाँ पर देखें, ये डबल ई है, डबल ई है, दो वाउल है, चाहे सेम है लेकिन डबल है, यहाँ पर ई ए है, तो यहाँ पर देखिए ये डबल ई ले लें या ई ए ले लें, सीख हो रहा है, लीक रह रहा है, तो लीक, क लास्ट में साउंड कर रहा है तो क के लिए हम के लिखेंगे। अब क्यों लिखेंगे? क्योंकि यहाँ पर इस लुक में, इस लीक में, सॉरी, इस लीक में ई ए का उच्चारण लॉन्ग है, एक तो लंबा है और यहाँ पर वाउल पेयर है, ठीक है, वाउल पेयर है, लॉन्ग वाउल साउंड है। यहाँ पर भी डबल ई है। यहाँ पर देखा कि पहला रूल यहाँ पर बताया गया है ये कि क sound after long vowel sound, long vowel sound. अब लॉन्ग में सिंगल भी रहता है लेकिन यहाँ पर डबल आ रहा है, ठीक है, डबल है। यहाँ पर देखिए अगला कि शॉर्ट वर्ड्स के लास्ट में, यहाँ पर शॉर्ट वर्ड्स का मतलब है कि छोटी स्पेलिंग्स जिनको हम ब्रेक ना कर सके, जिनके हम भाग अलग-अलग ना कर सके, जिनको हम तोड़ ना सके, तो एक छोटी स्पेलिंग में। फिर दूसरी चीज़ है कि लॉन्ग वाउल में जैसे कि E E, E A, double O, यहाँ पर वाउल टीम आ जाएगी और इनका उच्चारण लंबा ही रहता है, लॉन्ग ही होता है। तो वहाँ पर जैसे कि वहाँ पर हम लास्ट में अगर क का साउंड आता है जैसे कि ई ए के बाद में, तो क के साउंड के लिए हम के लिखेंगे, हम सी नहीं लिखेंगे, हम के ई नहीं लिखेंगे। अब यहाँ पर रूल क्लियर हो गया कि हम वहाँ पर के लिखेंगे, पहली चीज़ तो ये। फिर दूसरी है कि क साउंड से पहले कॉन्सोनेंट हो, एक कॉन्सोनेंट भी हो सकता है लेकिन साउंड उसका लॉन्ग रहेगा। एक कॉन्सोनेंट हो सकता है लेकिन साउंड उसका लॉन्ग रहेगा। अभी आपको एग्जाम्पल्स के थ्रू समझ में आएगा। एक चीज़ यहाँ पर जैसे कि एक कॉन्सोनेंट कैसे रहेगा, जैसे ये है ओ आर, ये ओ आर और क का साउंड आएगा किसी भी लास्ट स्पेलिंग में। अब ये तो स्पेलिंग्स जब आप पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर ओ और आर अगर हम इसको प्रोनाउंस करेंगे तो लॉन्ग साउंड प्रोड्यूस करेंगे। ई आर ये भी लॉन्ग साउंड प्रोड्यूस करेंगे, ई आर और इसके बाद में के, ओ आर और इसके बाद में के, क का साउंड आएगा तो हम के लिखेंगे। आई आर हो गया, यू आर, ये आपकी पहचान के लिए, आपकी मदद के लिए यहाँ पर मैंने लिखा है कि यू आर, ए आर और आई एन. यहाँ पर जैसे कि ये लिखा मैंने, यहाँ पर पिंक लिखा, मैंने लिखा pink, P I N K, pink. तो यहाँ पर ये जो आई एन है और पिंक लास्ट में क साउंड आ रहा है, तो यहाँ पर ये एन क्या है, एन कॉन्सोनेंट है, एन व्यंजन है, और आई यहाँ पर क्या है, एक वाउल लेटर है। तो यहाँ पर इन दोनों को अगर कंबाइन करके पढ़ रहे हैं तो लॉन्ग साउंड प्रोड्यूस हो रहा है, तो पिंक, तो क के लिए यहाँ पर भी हम के लिखेंगे, हम सी नहीं लिखेंगे। तो ये ध्यान रखना है। जैसे यहाँ पर ए आर और फिर के, तो मैंने यहाँ पर लिखा बार्क, क्या लिखा, बार्क। तो यहाँ पर बार्क क, क के लिए हम के लिख देंगे, और ए आर, यहाँ पर ए जो है वाउल है और आर यहाँ पर कॉन्सोनेंट है, यानी कि ए स्वर है और आर व्यंजन है। तो इस तरीके से भी आपको कॉम्बिनेशन मिल जाएगा। तो वहाँ पर भी हम क्या लिखेंगे, के लिखेंगे उस स्पेलिंग में। अब यहाँ पर एग्जाम्पल्स के थ्रू आप और इजी तरीके से समझ पाएंगे। स्पेलिंग्स क साउंड के लिए के लिखेंगे। यहाँ पर स्पेलिंग्स है कि क साउंड रहेगा तो के लिखेंगे। जैसे कि सीक, मैंने बताया दो पेयर है, दो वाउल लेटर्स है, पेयर है, जोड़ा है, तो सीक और डबल ई का उच्चारण भी लॉन्ग है। फिर यहाँ पर लीक हो गया, ई ए है, लीक और क साउंड प्रोड्यूस हो रहा है, क के लिए के लिखेंगे। फिर यहाँ पर देखेंगे ग्रीट, ग्रीट, अब यहाँ पर के नहीं है तो ये स्पेलिंग इसके साथ नहीं जाएगी, हम क साउंड वाली स्पेलिंग्स देख रहे हैं। फिर देखिए पर्क है, तो पर्क में ई आर और फिर क का साउंड आ रहा है, क के साउंड के लिए हमने के लिखा लास्ट में। ई आर जो है एक कॉन्सोनेंट है, जैसे क साउंड से पहले आर भी हो सकता है, मतलब आर नहीं कॉन्सोनेंट, कोई भी कॉन्सोनेंट व्यंजन हो सकता है। तो वहाँ पर भी ये ई आर अगर हम कंबाइन करके प्रोनाउंस कर रहे हैं इस स्पेलिंग को, तो यहाँ पर पर्क, पर्क, तो यहाँ पर ई आर का कॉम्बिनेशन क्या दे रहा है, तो सिंगल भी हो सकता है। कहने का मतलब है कि के से पहले एक कॉन्सोनेंट रह सकता है और उससे और आर से भी पहले एक आ रहा है क्या, ई, एक स्वर यानी कि एक वाउल लेटर है। तो इस तरीके से भी हम वहाँ पर भी हम जो है क साउंड के लिए के ही लिखेंगे। उच्चारण यहाँ पर लंबा रह रहा है, इन सारी स्पेलिंग में लॉन्ग प्रोनाउंसिएशन रह रहा है। जैसे कि यहाँ पर देखेंगे कुक है, अब यहाँ पर कुक है, कुक है, अगर यहाँ पर हम बात करें कि ये शॉर्ट है या लॉन्ग है, अब कहने को तो कूक नहीं बोल रहे हम, कुक बोल रहे हैं, तो शॉर्ट प्रोनाउंसिएशन है, लेकिन यहाँ पर पेयर है, लेकिन यहाँ पर पेयर है। अगर पेयर रहेगा, पेयर रहेगा, इस तरीके से भी स्पेलिंग आ जाएगी, जोड़ा रहेगा वाउल का, तो वहाँ पर भी हम क्या करेंगे, कुक और क का साउंड आ रहा है तो हम के ही लिखेंगे। फिर यहाँ पर देखिए ड्रिंक है, ड्रिंक यहाँ पर के से पहले एक कॉन्सोनेंट आ रहा है तो हम क के लिए, क साउंड के लिए के ही लिखेंगे। ब्लिंक है, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं एक कॉन्सोनेंट आ रहा है। फिर देखेंगे फोर्क है तो ओ आर आ रहा है और, और के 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 यानी क साउंड के लिए के आ रहा है। फिर वीक है, बैंक है, इस तरीके से यहाँ पर बुक, अब यहाँ पर बुक नहीं है, ये शॉर्ट प्रोनाउंसिएशन है, तो यहाँ पर भी आपको ध्यान रखना है, शॉर्ट प्रोनाउंसिएशन भले ही है लेकिन जो है यहाँ पर दो वाउल लेटर है, जोड़ा है, पेयर है, इसलिए भी यहाँ पर क साउंड के लिए हम के लिखेंगे। पर्क है, डार्क है, तो बोला जा रहा है तो उच्चारण लंबा रह रहा है, पिंक है और टॉक है, इस तरीके से, यानी कि वाउल का पेयर रहेगा, लंबा उच्चारण रहेगा, शॉर्ट उच्चारण है तो वो भी मैंने बताया है कि डबल है, पेयर है, शॉर्ट है, तो भी हम क्या करेंगे, क ही, आ, क साउंड के लिए के ही लिखेंगे। तो पहला रूल तो आपको क्लियर हो गया होगा। अगर नहीं भी समझ में आए तो इन स्पेलिंग्स के आप प्रैक्टिस करेंगे, बोल कर देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा।
नेक्स्ट रूल की तरफ बढ़ते हैं। रूल नंबर टू है सी क साउंड के लिए, यानी यहाँ पर जो है क साउंड के लिए सी का यूज रहेगा। यहाँ पर देखें तो क sound after the end of a long word, यानी कि लॉन्ग वर्ड के बाद में क साउंड आता है तो हम सी लिखते हैं। चलिए देखेंगे कैसे। End of a long word, end यानी अंत में, अंत में, लास्ट में, एंड में, बड़ी स्पेलिंग्स में। अभी इससे पहले देखा तो हमने शॉर्ट स्पेलिंग्स थी, मतलब शॉर्ट वर्ड्स, छोटे छोटे शब्द कह सकते हैं, शॉर्ट स्पेलिंग शॉर्ट वर्ड्स थे, लंबी नहीं थी, यानी ऐसी स्पेलिंग नहीं थी जिसको हम ब्रेक कर सके। यहाँ पर हम ब्रेक कर सकते हैं, बड़ी स्पेलिंग्स होगी जिन्हें हम ब्रेक कर सकते हैं, और English में उसको टू सिलेबल वर्ड्स बोलते हैं। टू के थ्री भी हो सकते हैं, लेकिन मोस्टली टू सिलेबल यानी दो भागों में हम एक स्पेलिंग को ऐसे ब्रेक कर सकते हैं। तो वहाँ पर अगर क का साउंड आता है लास्ट में तो हम क के लिए सी लिखेंगे, यहाँ पर के नहीं लिखेंगे। तो देख लेते हैं स्पेलिंग्स तो आपको समझ में आ जाएगा। जैसे कि ये स्पेलिंग है पिकनिक। अब यहाँ पर कैसे पता चलेगा पिक, तो हम सी की जगह के भी लिख दें और यहाँ पर निक के बाद में भी के लिख दें। तो यहाँ पर क्या है, जैसे पिकनिक स्पेलिंग है, अगर हम इसको ब्रेक करेंगे यानी इसको दो भाग में डिवाइड कर सकते हैं, और English में इसको बोलते हैं टू सिलेबल वर्ड्स, दो भागों में बांटा जा सकता है टू सिलेबल वर्ड्स। तो यहाँ पर पहले हमने पिक लिखा और फिर निक लिखा, तो पिक यानी इसके एंड में क साउंड आ रहा है, फिर निक इसके एंड में यहाँ पर क साउंड आ रहा है। तो ऐसे सिचुएशन में हम क्या करेंगे, के नहीं लिखेंगे, हम क साउंड के लिए सी लिखेंगे। सेम ऐसे ही यहाँ पर देखेंगे पैनिक है, पैनिक है, किसी ने बोला कि पैनिक की स्पेलिंग लिखें तो पैनिक क का साउंड आ रहा है और आपने के लिख दिया, नहीं। अब यहाँ पर पहले पैन और फिर इक, तो यहाँ पर देखेंगे पैन हो गया फिर इक हो गया, यानी इस स्पेलिंग को हमने ब्रेक किया। तो इससे पहले कंफ्यूज ना होना कि इससे पहले जो स्पेलिंग्स, स्पेलिंग्स थी उनको हम ब्रेक नहीं कर सकते थे, उनको हम दो भागों में डिवाइड कर कर हम प्रोनाउंस नहीं कर सकते थे, एक ही सांस में वो बोली जा रही थी। अब यहाँ पर पैनिक, पैन हो गया फिर एक हो गया, तो ये जो सी है ये लास्ट में एंड में क का साउंड प्रोड्यूस हो रहा है, हम क के लिए सी लिखेंगे। फिर देखेंगे ट्रेजिक है, पहले ट्रे लिखा फिर जिक लिखा, तो ये क का साउंड लास्ट में हो रहा है और दो सिलेबल वर्ड्स है, मतलब कि डिवाइड कर सकते हैं उन स्पेलिंग्स में। हम क्या करेंगे क साउंड के लिए, अगर लास्ट में क साउंड आएगा, जैसे कि यहाँ पर लास्ट में आ रहा है, दोनों को डिवाइड किया तो यहाँ पर क आ रहा है, और यहाँ पर ऐसे भी आ सकता है जैसे पिकनिक में है, पहले वाले में पिक में भी लास्ट में आ रहा है, निक में भी लास्ट में आ रहा है, तो ऐसे स्पेलिंग्स भी हो सकती है। वहाँ पर क साउंड के लिए सी लिखेंगे। मैजिक में देखेंगे तो मैं और जिक हो गया, तो यहाँ पर जिक, क के लिए हमने सी लिखा। फिर देखेंगे गार्लिक, तो गार फिर लिख, यानी दो पार्ट्स में ऐसे हमने डिवाइड किया। तो यहाँ पर जब भी आप गार्लिक की स्पेलिंग किसी ने कहा कि लिखें या बताएं तो गार्लिक, तो कंफ्यूज नहीं होंगे कि हम लास्ट में सी लिखें या के लिखें। अगर हम सी लिख रहे हैं तो क्यों लिख रहे हैं, क्योंकि इस गार्लिक की स्पेलिंग को पहले गार और फिर लिख बोला जा रहा है, तो दो पार्ट्स में हम डिवाइड कर सकते हैं। तो लास्ट में अगर क साउंड रहेगा, जैसे लिख में है, यहाँ पर होता, गार में भी अगर क साउंड रहता तो यहाँ पर लास्ट में तो भी हम सी लिखते, लेकिन यहाँ पर तो है नहीं, तो इस लिख में क साउंड लास्ट में है तो क साउंड के लिए सी लिखा। सेम ऐसे ही म्यूजिक में है, यहाँ पर देखेंगे तो पहले म्यू और फिर जिक हो गया, तो यहाँ पर जिक म्यूसिक नहीं पढ़ेंगे, यहाँ पर ज का साउंड प्रोड्यूस होगा इस एस के लिए। तो यहाँ पर सी जो लिखा हमने लास्ट में प्रोड्यूस हो रहा है क का साउंड, तो हमने क के लिए सी लिखा। अब आगे देखें टॉपिक है, तो पहले टॉप फिर इक, टॉप इक, टॉपिक, टॉपिक, तो यहाँ पर इक, यहाँ पर सी के लिए सी लिखा क साउंड के लिए। लॉजिक, तो लॉ और जिक, इस तरीके से। अब यहाँ पर आपने क्या सीखा कि ऐसी बड़ी स्पेलिंग्स, ऐसी बड़ी स्पेलिंग्स जिनको हम दो पार्ट्स में, two syllables, two syllable words जो होगी, यानी कि दो पार्ट्स में हम जिनको डिवाइड कर पाते हैं, बड़ी स्पेलिंग्स होगी, तो लास्ट में एंड ऑफ एंड जब होगा तो लास्ट में क का साउंड प्रोड्यूस होगा, तो हम उसके लिए क, क के साउंड के लिए हम सी लिखेंगे। इससे पहले आपने देखा कि जैसे सी, क्लीक, तो इन स्पेलिंग्स को हम दो पार्ट्स में डिवाइड नहीं कर सकते, हम पहले सी और फिर एक ऐसे बोल सकते नहीं। लीक, ग्रीट, पर, कुक, हम एक ही सांस में इन स्पेलिंग्स को बोल रहे हैं, तो यहाँ पर क साउंड लास्ट में ही आ रहा है, क साउंड, लेकिन ब्रेक नहीं कर सकते हैं, इसलिए सी की जगह के आ रहा है। और कहाँ पर सी आ रहा है, टू सिलेबल वर्ड्स में, जिनके हम दो पार्ट्स कर सकते हैं, दो के तीन भी हो सकते हैं, तो मोस्टली दो ही रहते हैं। तो इस तरीके से दो रूल्स आपको क्लियर हो गए क साउंड के। फिर देखिए थर्ड रूल पे चलते हैं। थर्ड रूल में क्या है, यहाँ पर है सिंगल या वन, यहाँ पर शॉर्ट, इसको यहाँ पर आर गायब है, शॉर्ट वाउल, शॉर्ट वाउल होगा यानी कि छोटा उच्चारण रहेगा, सिंगल होना चाहिए। शुरू में हमने पढ़ा था जैसे डबल ई आ रहा है, दो वाउल पेयर है, दो, ठीक है, ई ए आ रहा है, डबल ओ आ रहा है, लेकिन यहाँ पर सिंगल ही रहेगा और शॉर्ट साउंड रहेगा, शॉर्ट वाउल रहेगा, तो वहां पर हम लास्ट में सी के लिखेंगे क साउंड के लिए, वहां पर हम लास्ट में सी के लिखेंगे क साउंड के लिए। कहाँ पर शॉर्ट वाउल होगा, एक ही होगा, एक ही होगा, डबल नहीं होगा, डबल रह रहा था वहां पर तो हमने के लिखा था फर्स्ट रूल में देखा।
और शॉर्ट वर्ड्स यानी कि छोटी स्पेलिंग्स में ही ये रहेगा ये रूल। चलिए यहाँ पर देखें, जैसे single A E I O U ये आ जाएंगे और लास्ट में सी के रहेगा। सीधा, सीधी सी बात है कि जैसे ए के बाद सी के, ई के बाद सी के, आई के बाद सी के, ओ के बाद सी के, यू के बाद सी के, तो यहाँ पर इनके बाद ये एक तो पहली चीज़ तो सिंगल ही आएंगे, जैसे बैक है। अब यहाँ पर हम बैक में कभी बी ए सी क्यों नहीं लिखते, बैक नहीं लिखेंगे, हम सी के लिखेंगे इस रूल के अनुसार। बैक हो गया, ब्लैक हो गया, ब्रिक हो गया, ब्लॉक हो गया, यहाँ पर ब्लॉक, डक, पैक, तो यहाँ पर लास्ट में सभी में देख रहे हैं कि सी के आ रहा है और सी के से पहले, सी के से पहले देख रहे हैं कि एक वाउ लेटर आ रहा है, उच्चारण शॉर्ट रहेगा, बैक नहीं बोल रहे, हम बोल रहे हैं बैक, हम ब्लैक बोल रहे हैं, हम नहीं बोल रहे कि ब्लैक खींच के, यानी लॉन्ग उच्चारण नहीं हो रहा है। और सी के से पहले देखेंगे तो ए आ रहा है, यहाँ पर भी ए आ रहा है, इस सी के से पहले ई आ रहा है, फिर ओ आ रहा है इससे पहले। तो ऐसे सिचुएशन में क साउंड आएगा, क साउंड प्रोड्यूस होगा, तो वहाँ पर हम सी के लिखेंगे। सिंपल सी बात है, सिंपल सी साधारण सी भाषा में बताऊं तो यानी ए ई आई ओ यू इनमें से एक वाउल लेटर रहेगा, पांच ही तो होते हैं, और उसके बाद में इस क साउंड आएगा तो हम जो है छोटी स्पेलिंग्स में हम सी के लिखेंगे। तो एक बार प्रोनाउंस कर देती हूँ इसकी, इनकी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। जैसे बैक हो गया, ब्लैक, प्रैक्टिस क्या करनी है, रूल आपको समझ में आ गया है तो स्पेलिंग लिखनी आ जाएगी। फिर देखिए ब्रिक हो गया, ब्लॉक हो गया, डक हो गया, पैक हो गया, क्लॉक हो गया, सिक है यहाँ पर, लक है, तो सभी में सी के से पहले एक, अ, वाउल लेटर है, उच्चारण उसका छोटा है, शॉर्ट है। रूल नंबर फोर देखेंगे। रूल नंबर फोर क्या है, यहाँ पर है ए ई आई ओ यू, इनमें से इन वाउल लेटर्स में से एक लेटर आ जाएगा, फिर एक कॉन्सोनेंट आएगा और लास्ट में ई रहेगा। तो ऐसे सिचुएशन में भी हम क्या करेंगे, ये जो कॉन्सोनेंट रहेगा यहाँ पर तो के ही आएगा, क्योंकि हम क की ही, क साउंड की बात कर रहे हैं तो के आएगा। तो यहाँ पर के ई क साउंड प्रोड्यूस करेगा, यानी यहाँ पर इस कॉन्सोनेंट की जगह के और लास्ट में ई, और इससे पहले इन लेटर्स में से, इन वाउल लेटर्स में से एक लेटर आएगा। तो ऐसे सिचुएशन में हम जो है क साउंड प्रोड्यूस होगा तो वहाँ पर के ई के के ई लिखेंगे क साउंड के लिए। अब कैसे, अभी आपको समझ में आएगा। उच्चारण यहाँ पर देखेंगे, जैसे ये के ई से पहले, अब सिंपल सी भाषा में समझाऊं तो के ई आएगा, लास्ट में है ये, ये लास्ट में है, और इससे पहले यहाँ पर वाउल लेटर आएगा। जो भी वाउल लेटर आएगा इन पांचों में से, जैसे ए भी हो सकता है, ई भी हो सकता है, आई भी हो सकता है, ओ भी हो सकता है, यू भी हो सकता है, लेकिन उच्चारण इनका लॉन्ग रहेगा, लॉन्ग रहेगा। तब हम के ई का प्रोनाउंसिएशन यानी इसको, अ, उच्चारण इसका रहेगा क रहेगा, और अगर ऐसे कहें तो ये ई यहाँ पर साइलेंट रहता है।
चलिए अब देखें यहाँ पर, जैसे मैंने बोला बेक लिखना है, बेक, ए का साउंड के ई से पहले ए है, लंबा उच्चारण रहेगा, तो बेक, हम बेक ऐसे बेक या ये तो नहीं लिखेंगे बेक, या फिर हम बी ए सी ये नहीं लिखेंगे, हम बोल रहे हैं बेक, ए का उच्चारण लंबा, तो यहाँ पर क के लिए लास्ट में सभी में, सभी में देख रहे हैं कि के ई है, तो पढ़ लेते हैं। जैसे मेक, मेक बोला, मिक नहीं बोला, यहाँ पर ए का उच्चारण लंबा है, यानी के ई से पहले, के ई से पहले जो भी वाउल लेटर आएगा उसका उच्चारण लॉन्ग रहेगा। टेक, बाइक, लाइक, फिर देखें हाइक, वॉक, ब्रोक, फिर यहाँ पर है स्मोक। तो इस तरीके से के ई इन स्पेलिंग्स में आ जाएगा लास्ट में। ये इसका फॉर्मूला है कि A E I O you in vowel में से फिर एक कॉन्सोनेंट फिर ई आएगा। अब कॉन्सोनेंट हम के ही लेंगे, यानी कि व्यंजन, क्योंकि हम के का साउंड की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर के ई, तो ये बन गया मिलकर, यानी कॉन्सोनेंट और ई जो है मिलकर बन गया के ई और उच्चारण क। अब लास्ट जो है important rule है, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन रहता है कि हम जो है सी और के का उच्चारण क रहता है, तो हम कब तो सी लिखें और कब हम के लिखें English की स्पेलिंग में। अब ये बिगिनिंग में ही क साउंड प्रोड्यूस करते हैं, बिगिनिंग में आते हैं तभी कंफ्यूजन रहता है। एंडिंग में तो अभी हमने देखा के ई आया, सी के आया और के आ रहा है, तो कैसे कब आ रहा है, क्या रूल है, नियम है, वो अभी बता दिए मैंने। एक दो बार आप देखेंगे तो समझ में आ जाएंगे, प्रैक्टिस करेंगे उच्चारण की, प्रोनाउंसिएशन की, रीडिंग की, तो ये सामने जब शब्द आएंगे, लिखने की जब प्रैक्टिस करेंगे तो ये सामने जब वर्ड्स आएंगे तो लिख लेंगे। अब यहाँ पर देखिए इंपॉर्टेंट कैसे है, ये कंफ्यूज करता है कि सी और के का साउंड क रहता है। अब यहाँ पर है इसका रूल, यहाँ पर देखिए के है, यहाँ सी है, दोनों का साउंड क्या है, के का भी क है और सी का भी क है। यहाँ पर है कि ई आई वाई से पहले क साउंड के लिए ये यहाँ पर के लिखेंगे। ई आई और वाई से पहले क साउंड आएगा, जैसे इनसे पहले अगर क साउंड रहेगा तो हम के लिखेंगे, यानी के ई फिर के आई और के वाई, इस तरीके से याद कर सकते हैं। के के बाद में क साउंड के ई, के आई और के वाई। अब यहाँ पर है कि ये भी क साउंड रहेगा, ए ओ यू, यानी ए ओ यू से पहले क साउंड रहेगा तो हम सी लिखते हैं, तभी तो हम सी ए टी कैट लिखते हैं क्योंकि सी के बाद में ए रहता है, तभी तो हम सी ओ टी कॉट लिखते हैं क्योंकि सी के बाद में ओ रहता है, और C U T cut, C U T cut यानी सी को क क्यों बोलते हैं क्योंकि सी के बाद में यू रहता है। इस तरीके से ये रूल है इसका। इस टेबल को आप अच्छी तरीके से देख लें, लिख सकते हैं, एक दो बार स्पेलिंग्स की प्रैक्टिस कर लेंगे तो समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर एग्जाम्पल दे रखे हैं सी और के को लेकर, देखेंगे यहाँ पर अब यहाँ पर देखेंगे तो कैटल है, हमने कैटल यानी ई आ रहा है के के बाद में, तो यहाँ पर हमने की लिखा। के के बाद में ई आ रहा है, क पढ़ा पहले तो के को, यहाँ पर सी को भी क पढ़ेंगे और के को भी क पढ़ेंगे। बस यहाँ पर कंफ्यूजन रहता है कि हम सी लिखें या के लिखें, तो ई आ रहा है तो हम के लिखेंगे कैटल, हम सी नहीं लिखेंगे कैटल में। फिर हम लिखेंगे काइट, क्योंकि के के यहाँ पर देखेंगे के के बाद में आई आ रहा है, यहाँ पर स्किप है, के के बाद में आई आ रहा है, स्किप है इसलिए हमने के लिखा। किंग है क्योंकि के के बाद में आई आ रहा है। काइंड है क्योंकि के के बाद में आई आ रहा है इसलिए हमने क साउंड के लिए के लिखा। कैप्ट है क्योंकि के के बाद में ई आ रहा है इसलिए हमने के लिखा क साउंड के लिए। अब यहाँ पर देखिए सी वाली है, ये है क्लिप, क्योंकि सी के बाद में क्या है, सी क्लिप एल। यहाँ पर एक चीज़ और बताना है कि ए ओ यू तो है ही है, और साथ में अगर कोई कॉन्सोनेंट रहेगा ना, सी का साउंड आ रहा है यानी क का साउंड आ रहा है कॉन्सोनेंट, जैसे यहाँ पर क, क का साउंड आ रहा है और ये जो एल है ना ये कॉन्सोनेंट व्यंजन है, तो वहाँ पर भी हम के नहीं लिखेंगे, हम क्लिप लिखना है हमको, क्लिप की स्पेलिंग, तो हम के एल आई पी नहीं लिखेंगे क्योंकि एल एक कॉन्सोनेंट है और कॉन्सोनेंट से पहले क का साउंड आ रहा है तो हम सी लिखेंगे। क्लिप हो गया, कैट हो गया, सी के बाद में ए आ रहा है और यू आ रहा है तो भी हम सी, क के साउंड के लिए सी लिखेंगे। कप हो गया, कार हो गया, कर्ल हो गया, यहाँ पर ए आ रहा है, यू आ रहा है, फिर कैमल हो गया, क्यूट हो गया, यहाँ पर देखिए कॉट हो गया, कोल हो गया, कुक हो गया। तो यहाँ पर बात हो गई कि सी को कब लिखें और के को कब लिखें, यानी क साउंड के लिए। तो एक बार फिर से रिपीट कर देती हूँ, अगर ई वाई, ई आई और वाई से पहले के का साउंड यानी क का साउंड आता है तो हम के लिखेंगे। ए ओ यू या फिर कोई कॉन्सोनेंट लेटर हो सकता है, उससे पहले अगर क का साउंड आता है तो हम सी लिखेंगे। तो ये रहा क के साउंड का, साउंड के उच्चारण यानी साउंड यानी उच्चारण का नियम।
सेकंड क्लास है english Spelling Rules की, इसमें सीखने वाले हैं आप लेटर जी का जो साउंड है और भी आगे जो जो भी लेटर आएगा उनका उच्चारण, प्रोनाउंसिएशन, spelling rule. तो यहाँ पर सबसे पहले शुरुआत करते हैं लेटर जी से। लेटर जी के जो है दो साउंड रहते हैं, लेटर जी है इसके दो साउंड रहते हैं। अगर आपने ए से लेकर जेड तक ये जो English के लेटर्स होते हैं इसमें वाउल जो होते हैं वो भी होते हैं, कंबाइंड वाउल यानी जो वाउल्स है उनका पेयर, उनके साउंड अगर आपको नहीं पता है तो आप साउंड वाले क्लास में कंप्लीट कॉन्सोनेंट के साउंड्स और वाउल लेटर्स के साउंड मैंने बताए हैं, तो वो वाली क्लास भी आपको इस, इस क्लास के लास्ट में मिल जाएगी, तो उसको देखकर आप साउंड सीख सकते हैं कॉन्सोनेंट्स के और वाउल लेटर्स के क्या उच्चारण है। तो चलिए अभी देखते हैं, जी जो है इसको ग भी पढ़ा जाता है, यानी इस जी का ग साउंड भी रहता है और जी का ज साउंड भी रहता है, जी को ज भी पढ़ा जाता है। दो हो गए तो हमको कैसे पता चलेगा कि हम, यानी दोनों का ग और ज साउंड रहता है, तो कहाँ पर हम जी को ज पढ़ें और कहाँ पर हम जी को ग पढ़ें, तो इसका रूल है जिससे आप ये क्लियरली पढ़ पाएंगे बिना कंफ्यूजन के। यहाँ पर एक कंफ्यूजन और आएगा जो हम लास्ट में मैं आपको इसके बारे में, इसके रूल के बारे में बताऊंगी कि जो जे है ना, इसका साउंड भी ज रहता है। तब हमको कैसा, कैसे पता चले कि हम ज साउंड के लिए जे लिखें किसी स्पेलिंग में या ज साउंड के लिए हम जी लिखें, तो इसका भी अपना रूल बना है। तो चलिए अभी हम देख लेते हैं, जैसे कि ये स्पेलिंग है, जैसे गैप हो गया, गो हो गया, ग्लास, ग्रामर। तो यहाँ पर ग्रामर यानी ग का साउंड आ रहा है किसके लिए, जी के लिए। यहाँ पर देखेंगे बैज हो गया, बैज यानी ज, ज साउंड आ रहा है, इसमें ग आ रहा था इन स्पेलिंग्स में, जैसे बैज ज आ रहा है, पेज ज आ रहा है, चार्ज ज आ रहा है। तो ये दो साउंड है, इसका रूल जान लेते हैं कि कब कैसे हमको पता चले। सबसे पहले ज साउंड का नियम देखेंगे। क्या रूल है इसमें कि शुरू में जी के बाद, शुरू में कोई English की स्पेलिंग है, जी के बाद ई आ जाए, आई या लेटर वाई, इनमें से लेटर आ जाए तब हम जी को ज पढ़ते हैं। यानी जैसे जी ई के, जी के बाद में ई आएगा तो हम ज पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे, ज पढ़ेंगे। जी के बाद में आई आएगा तो हम ज पढ़ेंगे और जी के बाद में वाई आएगा। जैसे यहाँ पर देखें जी के बाद में ई आया है तो हमने जैम पढ़ा, यानी जी को हमने ज पढ़ा। जी के बाद में आई आया है तो हमने जी को ज पढ़ा, जायंट पढ़ेंगे इसे। जी के बाद में वाई आया है तो हम जी को ज पढ़ेंगे, जिम पढ़ेंगे इसे। अब इसको गैम, गायंट या गिम करके नहीं पढ़ सकते क्योंकि अब रूल आपको पता चल गया है कि जी के बाद में ई, आई और वाई इनमें से आ जाए तो जी को हम ज प्रोनाउंस करेंगे, सही उच्चारण आपका रहेगा। आगे देखिए ज साउंड, यानी जब जी ई, यहाँ पर अलग है कि ज साउंड आएगा जब जी ई और डी जी ई, ज साउंड के लिए ये स्पेलिंग्स भी लिखी जाती है। कब क्या कैसे, तो इनका भी रूल है। इनका क्या रूल है कि लास्ट में D G E, D G E रहेगा और ज, ये जे लिखा है लेकिन साउंड इसका ज है ना, तो ज साउंड। अब क्या इसका रूल है, जैसे कि किसी भी अंग्रेज़ी की, English की स्पेलिंग शॉर्ट साउंड वाउल के अंत में ज साउंड आए तब वहाँ पर डी जी ई लिखा जाता है। कहने का मतलब है कोई भी लास्ट में, फिर से देखें यहाँ पर शॉर्ट वाउल होगा आफ्टर अ शॉर्ट वाउल, यानी कि ये जो ए ई आई ओ यू, ये जो पांच वाउल लेटर है, ये तो आपको पता रहना चाहिए कि वाउल लेटर कितने होते हैं। पांच वाउल्स जो है ये सिंगल आएंगे तो छोटी-छोटी जो English की स्पेलिंग्स रहेगी उनमें ये शॉर्ट साउंड प्रोड्यूस करते हैं। At the end of the syllable, यानी कि एक English की स्पेलिंग, छोटी English की स्पेलिंग उसके लास्ट में, सिलेबल का मतलब वो स्पेलिंग की बात है जिसमें हम, जिसको हम ब्रेक करके लिखते हैं, एक सिलेबल की बात हो रही है, एक सिलेबल जिसके, जिसको हम ब्रेक नहीं करेंगे, जिस स्पेलिंग को हम तोड़ नहीं सकते। यहाँ पर देख सकते हैं जैसे कि ये सारी स्पेलिंग है, यहाँ पर डी जी ई है सब में। डी जी ई का रूल ही तो यहाँ पर जान रहे हैं कि डी जी ई को हम ज पढ़ते हैं तो हमको कैसे पता चले, क्योंकि अगर डी जी ई को ज पढ़ रहे हैं तो जी ई को भी ज पढ़ते हैं, तो हमको कैसे पता चले कि उस स्पेलिंग में हम जी ई लिखें, जी ई लिखें, ठीक है, ज पढ़ते हैं, या फिर डी जी ई लिखें, ये वाला जी ई लिखें या डी जी ई लिखें। तो इसका रूल आपने यहाँ पर देख लिया। फिर से एक बार मैं इसको रिपीट कर दूँ। शॉर्ट वाउल यानी after a short vowel after the end of the syllable, यानी जो English की स्पेलिंग रहेगी उसके लास्ट में, लास्ट में अगर ज साउंड रहता है, और इससे पहले आप देख रहे हैं जैसे ये ए है, जैसे कि ए ई आई ई आई ओ यू, ये पांच वाउल लेटर है, ये पांचों ही आएंगे इस डी जी ई से पहले, और इनका साउंड क्या रहेगा, ए ई आई ओ यू का शॉर्ट रहेगा। क्या रहेगा, शॉर्ट रहेगा, छोटा उच्चारण रहेगा, यानी कि लंबा इसको खींच के हम नहीं बोलते हैं। जैसे इसको बेज नहीं बोल रहे, बेज, बेज हो गया, ये ई है, एज हो गया, एज, ए साउंड है ई का शॉर्ट, ये ब्रिज है, ब्रिज है, तो यहाँ पर आई का साउंड जो है शॉर्ट वाउल शॉर्ट साउंड है, आई का शॉर्ट वाउल है ये। अब ब्रिज, ज का साउंड आ रहा है, ज का लास्ट में, तो हम डी जी ई लगाएंगे। फिर ये शॉर्ट स्पेलिंग्स भी है यहाँ पर, शॉर्ट यानी छोटी स्पेलिंग्स, बड़ी स्पेलिंग्स में भी आपको जैसे यहाँ पर नज़र आ रहा है ऐसे भी दिख रहा है। यहाँ पर ये नहीं, ये कलर होगा डी जी ई, ये कॉम्बिनेशन है। ये है जज है, क्या है, जज है, ये है फ्रिज है, क्या है, F R I D G E, fridge की स्पेलिंग ये रहती है फ्रिज, ठीक है। हम यहाँ तक तो लिख लेंगे, फ्री हो गया, और ज के लिए फ्री के बाद में ज का साउंड आएगा तो हम क्या लिखेंगे, डी जी ई। यहाँ पर जी ई भी लिख सकते हैं क्योंकि अगर जी ई को भी ज पढ़ते हैं, लेकिन यहाँ पर अभी हम डी जी ई की बात कर रहे हैं कि अगर डी जी ई यानी ज का साउंड रहता है, जैसे यहाँ पर आई ये वाउल लेटर आया है, इसको हम ई का साउंड दे रहे हैं, यानी शॉर्ट साउंड हो रहा है, इसको ज़्यादा लॉन्ग नहीं प्रोनाउंस कर रहे हैं हम, फ्राई नहीं बोल रहे हैं, हम फ्री बोल रहे हैं, तो फ्री और ज, तो इस तरीके से ये रहेगा फ्रिज। अब यहाँ पर डबल ई नहीं लगा सकते कि फ्री की स्पेलिंग तो एफ आर डबल ई होता है तो हम डबल ई लिख दें, नहीं, ज साउंड से पहले जो भी वाउल लेटर आएगा वो शॉर्ट साउंड ही प्रोड्यूस करेगा। तो ये डबल ई तो एक पेयर हो गया जो कि लॉन्ग साउंड में आता है। फिर यहाँ पर देखेंगे नॉलेज है, अब यहाँ पर ये बड़ी स्पेलिंग भी है तो नो और लेज, तो यहाँ पर इसको अगर ब्रेक करेंगे, इसको ब्रेक करेंगे तो ये वाला जो टुकड़ा देखेंगे L E D G E, यहाँ पर ये वाला ई जो है कलर नहीं होगा, यहाँ पर डी जी ई ये कॉम्बिनेशन है, तो लेज करके, तो डी जी ई से पहले ये जो ई आ रहा है इसका शॉर्ट साउंड है, शॉर्ट वाउल साउंड वाला लेटर है, तो इसलिए यहाँ पर ज के लिए हम डी जी ई को लिखेंगे नॉलेज। तो इस तरीके से बड़ी स्पेलिंग भी रह सकती है, लेकिन टुकड़े इसके दो रहे तो पहले तो नो है, इसको अलग कर दें, ये लेज है, लेज क्या है, लेज है, तो ये तो सिंगल सिलेबल ही है, इसको ब्रेक नहीं कर सकते। तो लेज में जो है ज का साउंड आ रहा है उसमें डी जी ई, और डी जी ई से पहले ई वाउल लेटर आ रहा है जो शॉर्ट साउंड प्रोड्यूस कर रहा है। तो इस तरीके से, इस तरीके से हम ज साउंड के लिए डी जी ई का यूज़ करते हैं। तो उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। मतलब आफ्टर ए शॉर्ट वाउल कोई भी English की स्पेलिंग रहेगी, शॉर्ट वाउल, शॉर्ट वाउल मतलब उच्चारण छोटा रहेगा, जिसको हम खींच के प्रोनाउंस नहीं करेंगे, जो वाउल्स जो होते हैं ए ई आई ओ यू, और लास्ट में एंड में English की जो स्पेलिंग रहेगी एंड में हम डी जी ई का यूज़ करेंगे। अब जी ई का भी एंड में यूज़ करते हैं, तो इसका रूल जान लेते हैं जी ई का। यहाँ पर एक और चीज़ है कि कुछ English के स्पेलिंग्स में बीच में भी डी जी ई का जो साउंड है वो आता है, जैसे ये भी आप ध्यान रख लें कि यहाँ पर देखें गैजेट है, गैजेट है तो यहाँ पर डी जी ई बीच में है, बजट है, तो आप इनको ऐसे ही मेमोराइज़ कर सकते हैं, इनकी प्रैक्टिस कर सकते हैं गैजेट और बजट में। चलिए अब जी ई का रूल देख लेते हैं। इसमें क्या है, जी ई भी ज साउंड प्रोड्यूस करता है, जी ई का उच्चारण भी ज रहता है, जैसे कि डी जी ई का है, सेम वैसे ही यहाँ पर डी हट गया है, ठीक है। अब इसका क्या रूल है, आफ्टर ए लॉन्ग वाउल, पहले क्या था डी जी ई के लिए शॉर्ट वाउल, शॉर्ट और लॉन्ग का मतलब है उनका उच्चारण, छोटा उच्चारण और बड़ा उच्चारण, जिसको खींच के बोल रहे हैं तो वो लॉन्ग साउंड हो गया। तो यहाँ पर long vowel after a long, एक स्वर के लंबे उच्चारण के बाद में स्पेलिंग्स देखेंगे। जैसे यहाँ पर ये स्पेलिंग्स है, यहाँ पर हमने बोला कि जैसे पेज है, पेज लास्ट में ज का साउंड आ रहा है, तो हम क्या लिखें लास्ट में, हम पेज के लिए P A D G E लिख दें, पेज ऐसे करके। यहाँ पर अगर आप देखें तो ये जो ए है, ये भी एक रूल है कि पहले वाउल लेटर, वाउल लेटर के बाद में कॉन्सोनेंट आएगा और फिर लास्ट में ई रहेगा। तो ये जो वाउल लेटर है ना, इसका उच्चारण लॉन्ग होगा। यहाँ पर सिंगल ही है वाउल लेटर, लेकिन इसका उच्चारण लॉन्ग होगा। इसको हम खींच के प्रोनाउंस करेंगे, लंबा उच्चारण रहेगा। जैसे ये पेज नहीं है, ये पेज है, तो यहाँ पर ए का उच्चारण लंबा है, लॉन्ग वाउल साउंड है। पहले हमने डी जी ई वाले में देखा कि शॉर्ट वाउल साउंड है, तो उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पर ये ए हो गया, यू, वाउल लेटर अंडरलाइन किए गए हैं, उनका साउंड लॉन्ग है। अब क्यों? क्योंकि लास्ट में जैसे वहाँ पर तो डी और जी दो कॉन्सोनेंट थे और फिर ई था, लेकिन यहाँ पर ये डी नहीं है, एक ही कॉन्सोनेंट है जी, और यहाँ लास्ट में ई है और जी से पहले एक वाउल लेटर है, तो उस वाउल लेटर का उच्चारण जो है वो लंबा रहता है, उसका साउंड जो है लॉन्ग प्रोड्यूस होता है। ये ऑलरेडी जो रूल्स हैं उनमें मैंने बताया है। तो प्रोनाउंस करके बता देती हूँ, जैसे कि पेज है, ज साउंड के लिए जी ई का यूज़, ह्यूज है, यू का साउंड लॉन्ग है तो जी ई का यूज़, विलेज है, पैकेज है, इमेज है, गार्बेज है और कैबेज है। तो यहाँ पर ज का साउंड आ रहा है, लेकिन यहाँ पर हम जी ई यूज़ करेंगे। क्यों करेंगे ये मैंने रूल में आपको बता दिया। फिर से एक बार रिपीट कर दूं कि वाउल शॉर्ट साउंड देगा, शॉर्ट साउंड होगा तो हम ज का साउंड आएगा ना, तो हम डी जी ई का यूज़ करेंगे। वाउल अगर लॉन्ग साउंड देगा और ज का साउंड आएगा तो हम जी का यूज़ करेंगे। ये दोनों रूल्स का निष्कर्ष है, मतलब शॉर्ट फॉर्म में आप इन रूल्स को दोनों को, ज साउंड की डी जी ई स्पेलिंग और जी ई का जो रूल है इसको आप समझ गए होंगे। चलिए अब नेक्स्ट देखें जी ई का ज साउंड, जी ई का ज साउंड कैसे? लास्ट में ज साउंड से पहले एक कॉन्सोनेंट या वाउल टीम हो तब भी स्पेलिंग के लास्ट में जी ई लिखेंगे। अब एक और रूल है, जी ई का ज साउंड ऐसे सिचुएशन में भी रहता है। लास्ट में ज साउंड से पहले एक कॉन्सोनेंट, लास्ट में ज साउंड आ रहा है और इससे पहले एक कॉन्सोनेंट, कॉन्सोनेंट का मतलब ये जो पांच वाउल लेटर है उनको छोड़कर उससे पहले एक कॉन्सोनेंट या कॉन्सोनेंट भी हो सकता है या वाउल टीम भी हो सकती है, यानी कॉन्सोनेंट से पहले कोई वाउल या इसके साथ में एक वाउल टीम पेयर हो सकता है, तब भी स्पेलिंग के लास्ट में जी ई का यूज़ करेंगे, हम जी ई लिखेंगे। कैसे? जैसे कि यहाँ पर देखेंगे, अब यहाँ पर जो है जी ई, जी ई है, इससे पहले जी से पहले आर है। पहले तो हमने देखा कि आर जो दे रखा है ना, इसकी जगह या तो ए ई आई ओ you in letters में से, इन वाउल लेटर्स में से कोई ना कोई रहेगा, लेकिन यहाँ पर जी से पहले हम आर देख रहे हैं और यहाँ पर फिर ए आ रहा है, तो एक तरीके से ए आर हो गया ना, ये पेयर ही रहता है, ये पेयर रहता है। जैसे ए एन है, ये पेयर रहता है, साथ में इनको प्रोनाउंस किया जाता है ए एन को, जैसे यहाँ पर दे रखा है सभी में।
अब यहाँ पर चार्ज है, चार्ज है, यहाँ पर चेंज है, रेंज है और ऑरेंज है। अब यहाँ पर क्या है, ये जो ए आर कंबाइन करके हम प्रोनाउंस कर रहे हैं, ए एन पढ़ रहे हैं या ए एन पढ़ रहे हैं, तो इनका उच्चारण भी लॉन्ग रह रहा है। ऐसे सिचुएशन में भी हम जो है ज साउंड के लिए जी ई का यूज़ करेंगे। ऐसा कोई पेयर आ जाएगा, यानी कॉन्सोनेंट एक है और एक वाउल लेटर है ऐसे भी, और वाउल पेयर आ जाएगा तब भी ये एक तरीके से पेयर ही बोला जाता है, ए आर और ए एन को ये पेयर रहता है, साथ ही में आता है। तो चार्ज हो गया, चेंज हो गया, रेंज हो गया, ऑरेंज हो गया। तो ऐसे सिचुएशन में भी ऐसा साउंड आएगा, ऐसी स्पेलिंग्स आएगी, वहाँ पर भी आप ज साउंड के लिए जी ई का लास्ट में यूज़ करेंगे। कंफ्यूजन तो रहेगा ही नहीं, क्योंकि डी जी ई में जो है वो वाउल लेटर का जो साउंड रहता है वो शॉर्ट रहता है। यहाँ पर देखा ये जो डी जी ई रहता है इसमें शॉर्ट रहता है, बाकी तो आपने देख लिया लॉन्ग रहेगा। जी ई, जी ई का यूज़ करेंगे ज साउंड के लिए, जहाँ पर जो है वाउल का जो प्रोनाउंसिएशन उच्चारण है वो लंबा रहेगा। चलिए अब नेक्स्ट देखें, यहाँ पर एक चीज़ और है कि जब जी ई का यूज़ हो रहा है, जैसे ये ऑरेंज और रेंज, यहाँ पर ई साइलेंट रहता है, ये भी ध्यान रखें। ये जब चार्ज है तो जी के बाद में ई रह रहा है, और वैसे भी लास्ट में जब भी ई आता है तो वो साइलेंट रहता है। चलिए नेक्स्ट रूल यहाँ पर है जी और जे। अब जैसे स्टार्टिंग में मैंने बताया था कि जी को भी ज प्रोनाउंस करते हैं और जे को भी ज प्रोनाउंस करते हैं, यानी दोनों का ज साउंड रहता है। तो ये वाली प्रॉब्लम कैसे दूर करें, तो यहाँ पर देख सकते हैं कि जी जो है इसका साउंड भी ज है और जे जो है इसका साउंड भी ज है। अब कब यूज़ करेंगे, अगर जी के बाद में आई, वाई और ई आ जाए जी के बाद में, तो तो हम जो है ज साउंड के लिए जी का यूज़ करेंगे। साउंड तो सेम है, लेकिन हम कब जी लिखें और कब जे लिखें ये कन्फ्यूज़न है। अगर जी के बाद में आई, वाई और ई आ जाए तब हम जी को ज पढ़ेंगे, तब हम जी को ज पढ़ेंगे और वहाँ पर हम जे का यूज़ नहीं करेंगे। जी के बाद में आई, वाई और ई आ जाए जी के बाद में, तब हम जी को ज तो पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे, लेकिन ज साउंड के लिए हम जी का यूज़ करेंगे, जे का नहीं करेंगे। अगर जे, जे के बाद में ए, ओ या यू इनमें से आ जाए तब हम जो है ज साउंड के लिए जे का यूज़ करेंगे। जैसे कि यहाँ पर इसके लिए आपको ये ध्यान रखना है, ये जो लेटर्स है इनका, जैसे यहाँ पर इसको पढ़ा जिम पढ़ा, अब यहाँ पर वाई है, वाई है जी के बाद में, अगर हमको नहीं पता रहेगा तो जे को भी तो ज पढ़ रहे हैं तो जे भी तो हम लिख सकते हैं, लेकिन हम जे नहीं लिखेंगे क्योंकि रूल हमको पता चल गया है कि वाई है तो वाई से पहले यहाँ जी रहेगा, जे नहीं रहेगा। ऐसे ही सेम जैम, जायंट, जिंजर और जेंटल। यहाँ पर सभी में जैसे ज तो पढ़ ही रहे हैं, लेकिन ज साउंड के लिए हम जी का यूज़ क्यों करेंगे, ये इस रूल में है सही स्पेलिंग लिखने के लिए। यानी जी का यूज़ तब करेंगे हम ज साउंड के लिए, जी के बाद में वाई आई, जी के बाद में ई आई, जी के बाद में आई आई, तब हम जी का यूज़ करेंगे। अगर यहाँ पर ए ओ यू आ जाएगा तब हम जे का यूज़ करेंगे, तब हम जे का, जैसे जैम है, जैम है, अब हम यहाँ पर हमको पता चल गया कि ए आ रहा है, तब हमने जे का यूज़ किया है, हम जी का यूज़ नहीं कर सकते। हम अगर हमको रूल नहीं पता होगा तो हम इस तरीके से जैम लिख देंगे, जैम लिख देंगे या गैम बोल देंगे, लेकिन कब हम जी को ग पढ़ते हैं तो ये ऑलरेडी रूल मैंने बता दिया है। यहाँ पर देखें जोक है, जग है, जॉय, जस्ट और जंप। हम यहाँ पर जॉय है, जग है, जोक है, यहाँ पर इन जे की जगह हम जी का भी यूज़ कर सकते हैं अगर रूल का नहीं पता हो, लेकिन नहीं करेंगे। अब पता चल गया है कि यहाँ पर ए ओ यू आ रहा है, इसलिए हमने जे का यूज़ किया है स्टार्टिंग में, और यहाँ पर हमने जी का यूज़ किया है ज के लिए स्टार्टिंग में, क्योंकि जी के बाद में आई वाई ई आ रहा है। तो यहाँ पर समझ में आ गया कि साउंड दोनों का, जी का भी ज है और जे का भी ज है, लेकिन कब हम ज साउंड के लिए जी का यूज़ करें, कब हम जे का यूज़ करें, ये आपने जान लिया है। तो यहाँ पर एक चीज़ आप याद रखें कि कुछ स्पेलिंग्स में ये रूल अप्लाई नहीं रहता है। कुछ स्पेलिंग्स जैसे यहाँ पर देखेंगे गिव है, गिव हो गया, गर्ल हो गया, यहाँ पर जी के बाद में आई आया है, जी के बाद में जैसे यहाँ पर बोला कि जी के बाद में आई रहेगा तो ज पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ पर ग पढ़ा जा रहा है। तो ये स्पेलिंग्स आपको ऐसे ही मेमोराइज करनी पड़ती है। अब यहाँ पर ये रूल लेकर नहीं बैठ सकते कि यहाँ पर हम जिव ही पढ़ेंगे, इसको जर्ल ही पढ़ेंगे, क्योंकि हमने तो रूल में देखा था कि जी के बाद में आई था। लेकिन हाँ, कई स्पेलिंग्स में जो है रूल्स नहीं लगते हैं, मोस्टली लग जाते हैं, लेकिन कुछ अपवाद रहते हैं, कुछ एक्सेप्शंस रहती है। चलिए अब नेक्स्ट रूल देख लेते हैं। यहाँ पर है साउंड सी एच का रहेगा। सी एच का साउंड क्या है? च। स्पेलिंग हम लिखेंगे टी सी एच, यानी च साउंड के लिए हम लिखेंगे टी सी एच। कब लिखेंगे? रूल देखें यहाँ पर शॉर्ट इंग्लिश वर्ड यानी कि सिंगल सिलेबल, यानी छोटी स्पेलिंग्स में जिनको हम ब्रेक ना करें। ब्रेक करते हैं तब भी वो एक एक जो है ब्रेक करने के बाद एक एक अलग अलग स्पेलिंग बन जाती है, तो वो भी शॉर्ट हो जाती है। तो शॉर्ट इंग्लिश वर्ड में, छोटी इंग्लिश की स्पेलिंग्स के लास्ट में टी सी एच का प्रयोग होता है सिंगल शॉर्ट वाउल के बाद। सिंगल शॉर्ट वाउल के बाद मतलब उच्चारण शॉर्ट रहता है जो वाउल लेटर्स रहते हैं उनका।
यहाँ पर देखें स्पेलिंग्स में, तो यहाँ पर इन सभी स्पेलिंग्स में देखेंगे तो लास्ट में टी सी एच स्पेलिंग लिखी है, टी सी एच और च साउंड है इसका सभी में, इन सभी में च साउंड हो रहा है टी सी एच का। तो अब इन स्पेलिंग्स को ना ही तो हम ब्रेक कर सकते हैं, छोटी English की स्पेलिंग्स है, ये रूल है, यानी सिंगल सिलेबल वाली। और टी सी एच से पहले जैसे ये ए है, ये वाउल लेटर है, इसका जो उच्चारण है वो शॉर्ट है, लॉन्ग नहीं है। तो मैच हमने पढ़ना है कि मैच या स्पेलिंग लिखनी है मैच, म का जो उच्चारण है, अगर आपको एक एक लेटर का उच्चारण नहीं आता है, जैसे एम का उच्चारण, सी का उच्चारण, तो मैंने वो भी कंप्लीट कॉन्सोनेंट्स का जो उच्चारण है वो बताया, तो उसमें या वाउल लेटर्स का है तो वो आपको पहले ऑलरेडी आना चाहिए। तो जैसे मैच लिखा तो म और ए यानी शॉर्ट ए का साउंड, तो ये मैच च और च के लिए, च के लिए टी सी एच, तो इस तरीके से मैच आप लिखेंगे, यानी च का साउंड आ रहा है, शॉर्ट सिंगल सिलेबल वाली स्पेलिंग्स है। यहाँ पर स्नैच है, स्टीच है, catch, stretch, ditch, fetch, which, hatch, sketch, patch, watch. तो इस तरीके से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। एक बार आपको बस करनी क्या है, प्रैक्टिस करनी है, तो आपको पता चल जाएगा च साउंड के लिए हमने टी सी एच का यूज़ किया है। तो ये रूल भी आपको समझ में आ गया होगा। मोस्टली जो रूल्स है वो अप्लाई हो जाते हैं, लेकिन कुछ एक्सेप्शंस होती है, जैसे कि ये स्पेलिंग्स है, यहाँ पर ये रूल अप्लाई नहीं होगा। कैसे नहीं होगा? जैसे आपने देखा यहाँ पर ये स्पेलिंग लिखी है किचन की, क्या लिखी है? किचन की। तो यहाँ पर अभी तो हमने पढ़ा कि लास्ट में आएगी, लेकिन ये मिडल में है, इस स्पेलिंग के मिडल में है, तो ये आपको ऐसे ही मेमोराइज याद करनी पड़ेगी स्पेलिंग। किचन है, किचन में टी सी एच च साउंड के लिए बीच में है। अब यहाँ पर देखेंगे मच है, शॉर्ट सिंगल सिलेबल वाली स्पेलिंग है, लेकिन इसको भी हम ब्रेक नहीं कर सकते, और च साउंड आ रहा है, मच बोलेंगे इसको, मच बोलेंगे, च साउंड आ रहा है तो आप इसमें टी सी एच नहीं लगाएंगे। ये अपवाद है, एक्सेप्शन है, इनको ऐसे ही आपको मेमोराइज करना पड़ता है, यहाँ पर ये रूल अप्लाई नहीं होंगे। सेम ऐसे ही मच, सच, विच और सैंडविच में, तो यहाँ पर देखेंगे जो सैंडविच है, यहाँ पर जो डी रह रहा है ये साइलेंट रहता है सैंडविच में, ये याद, याद रखें आप। अब यहाँ पर च साउंड के लिए सभी में शॉर्ट स्पेलिंग है, जैसे ये सच है, लेकिन यहाँ पर हमने टी सी एच नहीं लिखा है, च साउंड के लिए सी एच लिखा है। तो एस को स तो पढ़ लेते हैं, लेकिन परेशानी होती है एस को कौन से स्पेलिंग्स में हम ज करके प्रोनाउंस करें। ये ज के नीचे बिंदी लग जाती है तो ज इसका उच्चारण रहता है, तो ये वाला रूल देखेंगे। और जी को हम कब तो ग प्रोनाउंस करें और कब हम जी को ज प्रोनाउंस करें। टी एच का साउंड थ भी रहता है और टी एच का साउंड द भी रहता है, तो कौन से नियम हैं, कौन सी रूल से एक एक करके देखेंगे।
सबसे पहले देखेंगे लेटर एस के उच्चारण के नियम। लेटर एस जो है इसके दो उच्चारण रहते हैं। Basic जो उच्चारण है वो है स। क्या है? एक तो स साउंड है, जैसे कि सिट में है, सिट में है और भी कई स्पेलिंग्स है, एस वाली स साउंड वाली आप इजीली पहचान जाते हैं और लिख देते हैं। लेकिन ज साउंड वाली जो स्पेलिंग्स है, कब हम उनको किस तरीके से सही तरीके से प्रोनाउंस करें, तो कौन से रूल है। जैसे यहाँ पर भी एस है, एस के बाद में वाई है, तो इसको हम ई सी नहीं पढ़ रहे हैं, ईजी पढ़ रहे हैं। तो ये हम कैसे पहचानें कि एस को ज कब प्रोनाउंस करें, तो इसके रूल देखें। एस को ज पढ़ने के दो नियम हैं। रूल नंबर वन है कि किसी वर्ड में एस से पहले वाउल जो है, वाउल लेटर्स आपको पता होने चाहिए, ये पांचों हैं, ए ई आई ओ यू आई, तब हम एस को ज पढ़ते हैं, यानी एस को ज पढ़ा जाएगा, तब एस को ज पढ़ा जाएगा। कब? एस से पहले वाउल लेटर है, यानी कि एस से पहले इनमें से, इन वाउल लेटर्स में से कोई लेटर है तो हम एस को ज पढ़ेंगे। जैसे कि इन सभी स्पेलिंग्स में है, यहाँ पर एस से पहले ए है, एस से पहले ए है, एस से पहले आई है, तो सभी में रेड मार्क किया गया है, तो सारे एस से पहले वाउल लेटर है, इन पांचों में से ही है, तब हम एस को ज पढ़ेंगे, न कि एस को स। जैसे कि इजी, ज साउंड आ रहा है, जैसे वॉज, इसको वास नहीं पढ़ेंगे, वॉज। जैसे विजिट है, वी ज, ज साउंड आ रहा है, इसके लिए वी सिट नहीं है। ट्यूसडे, ज, ज आता है ट्यूसडे में भी। नोज, इसको नोस नहीं पढ़ते हैं, इसीलिए इसको ज पढ़ते हैं, इसी रूल को ध्यान में रखकर। यहाँ पर गिव्स है, गिव्स ज साउंड आ रहा है, इसके लिए एस से पहले ई है, वाउल लेटर है। हिज पढ़ रहे, हिस नहीं पढ़ते, हिज पढ़ा, एस से पहले आई है। रोज़ पढ़ा, रोज़ इसीलिए नहीं पढ़ते, रोज़ क्यों पढ़ा, एस से पहले ओ है जो कि एक वाउल लेटर है, रूल के अनुसार एस से पहले वाउल लेटर्स में से कोई लेटर आ जाएगा तो हम एस को ज पढ़ेंगे। यहाँ पर बिकॉज है, ज साउंड आ रहा है, वाइज, राइज, ज साउंड, यूज, ज साउंड है इसके लिए। तो एक तो ये रूल है। अगला रूल देख लेते हैं एस को ज पढ़ने का। किसी वर्ड के लास्ट में एस से पहले वॉइस्ड साउंड हो तब हम एस को ज पढ़ेंगे, यानी एस को ज पढ़ा जाता है। तो सबसे पहले ये देख लेते हैं कि वॉइस्ड साउंड क्या होते हैं। एक तो होते हैं वॉइस्ड साउंड्स और एक अनवॉइस्ड होते हैं साउंड। अब हमको यहाँ पर देखना है कि वॉइस्ड साउंड कौन से हैं। जैसे कि वॉइस्ड साउंड ये सारे हैं, ये जो लेटर्स लिखे हुए हैं, जैसे यहाँ पर बी हो गया, और अब हम इसको बी नहीं बोलेंगे, बी का उच्चारण ब रहता है। जैसे डी है तो डी का उच्चारण ड, जी को ग पढ़ेंगे। इसी तरीके से हिंदी में इनका उच्चारण भी मैंने यहाँ पर मेंशन किया है, बताया है। तो ये जो लेटर्स है बी डी जी वी जेड इसका साउंड ज, टी एच इसका साउंड द है यहाँ पर। फिर यहाँ पर जेड और एच इसका भी ज साउंड है। तो ये साउंड के अनुसार ये लेटर्स आप ध्यान में रखें। इनका जो साउंड रहता है वॉइस्ड रहता है। वॉइस्ड का मतलब होता है कि उच्चारण के समय गला जो है वो वाइब्रेट करता है, गले का रोल रहता है। तो ये होते हैं वॉइस्ड साउंड। अब ये कैसे पता चलेगा स्पेलिंग्स को जब आप प्रोनाउंस करेंगे। जैसे कि यहाँ पर देखें ये स्पेलिंग्स है, जैसे यहाँ पर जी है, जी है। अब यहाँ पर क्या रूल था, ये रूल देखें कि लास्ट में, लास्ट में एस से पहले वॉइस्ड साउंड हो, एस से पहले लास्ट में, तो इसमें देखें लास्ट में एस है और एस से पहले जी है। अब हमको देखना है कि वॉइस्ड साउंड है या नहीं। इसके लिए आपको ये लेटर्स या तो पता रहने चाहिए या फिर आप जैसे प्रोनाउंस करेंगे तो आपको पता चल जाएगा। तो यहाँ पर जी है जो वॉइस्ड साउंड देता है, यानी इसमें गले में वाइब्रेशन रहता है, वाइब्रेट करता है, गले का रोल रहता है। जैसे बैग्स, बैग्स है तो यहाँ पर बैग्स ज साउंड आएगा एस के लिए, बैग्स। ग, ग जब पढ़ते हैं यानी जी को जब हम प्रोनाउंस करते हैं, जी का साउंड ग रहता है तो हमारे गले का रोल रहता है। यहाँ पर भी डी है, ड जब पढ़ते हैं तो इसमें गले का रोल रहता है, गला वाइब्रेट करता है। तो इस तरीके से यहाँ पर वॉइस्ड साउंड वाले लेटर्स आ रहे हैं। तो एस से पहले लास्ट में एस से पहले तो एस को हम ज पढ़ेंगे। जैसे बैग्स हो गया, फ्रेंड्स हो गया, ज, sings, dreams, wears, learns, cars, words, fans. तो यहाँ पर सभी में एस है। लास्ट का ये नियम है, यानी वर्ड के लास्ट में, स्पेलिंग के लास्ट में आ रहा है एस से पहले एक वॉइस्ड साउंड वाला लेटर। अब ये यहाँ पर वॉइस्ड साउंड यहाँ पर मैंने बता दिया है कौन कौन से हैं यहाँ पर। और जो अनवॉइस्ड होते हैं वो ये वाले लेटर्स होते हैं, जैसे ये P T K F, T H, T H में यहाँ पर उच्चारण थ रहता है और यहाँ पर द रहता है। फिर ये श, च और ह, यानी ये इनका साउंड है एस एच का, सी एच का और ह का। तो यहाँ पर इस तरीके से आपको ये रूल भी समझ में आ गया होगा। ये जो अनवॉइस्ड साउंड्स होते हैं इसमें जैसे पी है, पी का साउंड प है, इसमें जो है गले का कोई रोल नहीं होता, गला अपना वाइब्रेट नहीं करता, आवाज़ सिर्फ मुंह से निकलती है। तो यहाँ पर ये ज साउंड का दूसरा नियम था। तो इस तरीके से जब भी आप एस को ज पढ़ना चाहेंगे तो ये रूल को ध्यान में रखकर आप प्रोनाउंस कर सकते हैं, सही उच्चारण कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं हम अगले रूल की तरफ, जो है रूल लेटर जी का। यानी लेटर जी को हम कब तो ज पढ़ें और कब ग पढ़ें, इसका रूल देख लेते हैं।
ये साउंड है ग और ये जे लिखा है, ये साउंड है ज, यानी ये साउंड के लिए लिखा गया है यहाँ पर। चलिए अब यहाँ पर रूल है कि यदि जी के बाद, यदि जी के बाद आई, ई या वाई आ जाए तब हम जी को ज पढ़ते हैं या पढ़ा जाएगा, तब जी को पढ़ा जाता है ज। क्या पढ़ा जाता है? ज, यानी कि जी के बाद में आई, जी के बाद में ई या जी के बाद में वाई, इस तरीके से ये तीनों लेटर्स आ जाते हैं आई ई वाई, तब हम जी को ज पढ़ते हैं। इन सभी स्पेलिंग्स में देखेंगे जी के बाद में या तो आई है या ई है या वाई है, इसलिए हम जी को ज पढ़ रहे हैं। जैसे कि यहाँ पर मैजिक है, ज पढ़ा, यहाँ पर जायंट है, यहाँ पर ज पढ़ा, यहाँ पर इंजन है, ज पढ़ा, पेज है, large, general, gym, energy, Egypt, यहाँ पर भी जी के बाद में वाई, जी के बाद में ई, तो ये रूल के अनुसार हमने पढ़ा यहाँ पर जी को ज। अगला रूल देख लेते हैं। ये देख लिया आपने कि जी को कब ज पढ़ते हैं। अब अगला रूल देखेंगे कि जी को हम ग कब पढ़ें। यहाँ पर है जब जी के आगे ये तीनों लेटर्स आई ई वाई को छोड़कर कोई अन्य कॉन्सोनेंट या इन तीनों को छोड़कर कोई अन्य वाउल लेटर भी हो सकता है, तब हम जी को ग पढ़ेंगे। जैसे इन स्पेलिंग्स में देखेंगे तो जी के बाद में आर है, कोई अन्य कॉन्सोनेंट लेटर है, यहाँ पर भी आर है, एल है, ये भी कॉन्सोनेंट है। जी के बाद में ए है, ये इन तीनों वाउल लेटर्स में से नहीं है, यानी कि आई ई वाई में से नहीं है, ये ए है। जी के बाद में एल है, जी के बाद में ओ है, ये ओ वाउल लेटर ये आई और ई में से नहीं है। तो यहाँ पर जी को हम ग पढ़ेंगे। जैसे ग्रेट हो गया, ग्रीन हो गया, ग्लोब हो गया, गैप, ग्लास और गोल। तो यहाँ पर ये तो रहा जी को ग और ज पढ़ने के दो रूल। अब यहाँ पर कुछ एक्सेप्शंस भी है, कुछ ऐसे स्पेलिंग्स रहेगी हर एक रूल के साथ जो रूल को फॉलो नहीं करती है, वहाँ पर आप उनको ऐसे ही प्रैक्टिस करेंगे। जैसे कि यहाँ पर जी के बाद में आई है गिव, यानी जी को हम ग पढ़ रहे हैं, आई है तब भी रूल में ऐसा था कि आई ई वाई इनको छोड़कर, लेकिन यहाँ पर है, इनको छोड़कर अगर कॉन्सोनेंट आए या कोई अन्य लेटर वाउल लेटर आए तो हम जी को ग पढ़ते हैं। लेकिन यहाँ पर आई आ रहा है गिव में, तब भी हम जी को ग पढ़ रहे हैं। सेम ऐसा इन सभी स्पेलिंग्स में है, इसको गेट पढ़ रहे हैं, गर्ल पढ़ रहे हैं, टाइगर, बिगिन हो गया, फॉरगिव हो गया। तो ऐसे ही कई सारी स्पेलिंग्स आपको मिल जाएगी। मोस्टली तो रूल्स को फॉलो करेगी, लेकिन कुछ एक स्पेलिंग्स जो है रूल को फॉलो नहीं करती है, एक्सेप्शंस रहेंगे, अपवाद रहेंगे। तो चलिए ये तो था जी को पढ़ने का रूल। अब अगला रूल हम देखेंगे टी एच वाला, यानी कि टी एच को कब हम थ पढ़ें और टी एच को कब हम द पढ़ें। यहाँ पर टी एच के दो साउंड है, एक तो द और एक थ। जैसे कि दिस है, दिस में हम टी एच का साउंड द आ रहा है। जैसे थिन है, यहाँ पर टी एच का साउंड थ आ रहा है।
ये जो द आता है इसको वॉइस्ड साउंड कहते हैं, अनवॉइस्ड साउंड होता है ये थ वाला। ये वॉइस्ड और अनवॉइस्ड अभी मैंने आपको बताए थे कुछ लेटर्स जो थे जहाँ पर आपके गले का रोल रहता है और जहाँ पर सिर्फ आपके मुंह का रोल रहता है अनवॉइस्ड वाले में, जो अभी ऑलरेडी मैंने बता दिया है। तो चलिए अब रूल देख लेते हैं कि किसी English के शब्द में जैसे नाउन, वर्ब, एडवर्ब, एडजेक्टिव हो, अब ये पता होना चाहिए कि नाउन, संज्ञा, क्रिया, एडवर्ब और एडजेक्टिव, विशेषण और क्रिया विशेषण हिंदी में कहें तो, इनमें टी एच को थ पढ़ा जाएगा अगर ये सब आ जाते हैं। तो यहाँ पर जैसे बात करेंगे ये थर्सडे, थ्रो, ये थिक, थ्रो फेंकना, ये एक वर्ब है, थिक मोटा, तो ये क्या है, एडजेक्टिव है यानी कि विशेषण है। यहाँ पर थर्सडे नाउन है, थिन पतला एडजेक्टिव है, विशेषण है। तो इस तरीके से थ्री और थर्टीन, तो ये जो है या तो एडजेक्टिव है या नाउन है, वर्ब है, ठीक है। तो ऐसे वाले वर्ड्स में, ऐसे वाले English के शब्दों में, वर्ड्स में हम टी एच को थ पढ़ेंगे, टी एच को थ पढ़ेंगे। लेकिन कुछ ऐसे शब्द होते हैं, वे शब्द जो English के ग्रामर में एक वाक्य को सही तरीके से लिखने में मदद करते हैं, एक प्रॉपर सेंटेंस बनाते हैं, उनके साथ जब टी एच आएगा ना तो वो द साउंड का प्रोड्यूस होगा, यानी द साउंड देगा, द साउंड का यूज़ होगा, द साउंड पढ़ा जाएगा। जैसे कि यहाँ पर देखेंगे दिस, दैट, दो, दीज या दोज, तो यहाँ पर सब में द पढ़ा जा रहा है। इनका इस्तेमाल हम, ये डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन होते हैं English में, इनका इस्तेमाल हम एक वाक्य को बनाने में करते हैं सही तरीके से, प्रॉपर ग्रामर, कोई ग्रामर की कोई मिस्टेक ना हो, ऐसा वाक्य बनाने के लिए। यहाँ पर देखेंगे दोज, देम, दे, यहाँ पर फिर से ये देम है, दो, और यहाँ पर है देयर, ये दोज है और ये दो है। तो यहाँ पर इन वर्ड्स के साथ, इन वर्ड्स के साथ अगर टी एच आता है इन स्पेलिंग्स में तो हम द पढ़ेंगे। तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको अगर हार्ड लगे कि एडजेक्टिव क्या है, एडवर्ब क्या है, तो ये तो आपको ऑलरेडी पता रहना चाहिए। ऐसे वाले शब्दों में जो किसी का नाम हो, जो किसी की विशेषता बताए, ऐसे वाले शब्दों में टी एच को हम थ पढ़ेंगे, या कोई क्रिया हो तो हम थ पढ़ेंगे। लेकिन कोई एक सेंटेंस को प्रॉपर सही तरीके से बनाया जाता है English की ग्रामर में, तो वहाँ पर जैसे this, this, that, these, those, इनका यूज़ किया जाता है। डैम, दे, ये प्रोनाउन होते हैं, इनका यूज़ किया जाता है, तो वहाँ पर टी एच को द पढ़ेंगे। नेक्स्ट देखें, जब किसी वर्ड में, अगला नियम है कि जब किसी वर्ड में टू वाउल के बीच में टी एच आएगा तब हम द, तब टी एच को द पढ़ा जाएगा। यानी कैसे, जैसे कि ये टी एच मिडल में आएगा, ठीक है, मिडल में आएगा, ये टी एच सभी में मिडल में है, बीच में है। टी एच के दोनों तरफ दो वाउल है, यानी कि ओ है इस तरफ और यहाँ पर देखेंगे तो ई है, यहाँ पर ए है, यहाँ पर ई है।
सभी में ऐसा है कि टी एच मिडल में है, बीच में है और टी टी एच के दोनों तरफ, दोनों साइड में क्या है, वाउल लेटर है, दो वाउल लेटर है, तो ऐसे में टी एच को हम द पढ़ेंगे। जैसे mother, wither, father, together, weather, gather. यहाँ गैथर थ नहीं पढ़ रहे हैं, द पढ़ रहे हैं, यानी टी एच मिडल में दोनों तरफ वाउल लेटर। अगला रूल देखिए, लेकिन किसी शब्द में एक वाउल के बाद में कॉन्सोनेंट से पहले टी एच आए तब हम टी एच को थ पढ़ेंगे। कैसे, स्पेलिंग्स देखिए, यानी कि यहाँ पर टी एच है, पहले वाले में हम दे, हमने देखा कि जैसे यू यू है, यहाँ पर टी एच बीच में आ रहा है, फिर ये एफ की जगह भी एक वाउल लेटर होना चाहिए, लेकिन टी एच किसी दोनों तरफ वाउल लेटर नहीं होगा। टी एच है कॉन्सोनेंट से पहले, एक व्यंजन से पहले आए, फिर एक वाउल लेटर है, तो यहाँ पर एफ एक कॉन्सोनेंट है, व्यंजन है, तब हम टी एच को थ पढ़ेंगे। जैसे यूथफुल पढ़ रहे हैं, अब यहाँ पर भी टूथ पिक पढ़ रहे हैं, यहाँ पर देखें तो पी एक कॉन्सोनेंट है, कॉन्सोनेंट से पहले टी एच आया है और यहाँ पर एक वाउल लेटर है, तो टी एच को हमने थ पढ़ा, टूथ पिक। यहाँ पर देखेंगे बाथ टब और बाथरूम, यानी टी एच के दोनों तरफ की बात करें, पहले तो वाउल लेटर था, लेकिन यहाँ पर टी एच जो है एक कॉन्सोनेंट से पहले आया है, यानी टी एक कॉन्सोनेंट और फिर एक वाउल लेटर इससे पहले आया है, तो ऐसे में टी एच को हम थ पढ़ेंगे, बाथरूम इस तरीके से, या बाथ टब। तो यहाँ पर टी एच को थ पढ़ा जा रहा है, तो आपको ये रूल समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट देखें, किसी शब्द के लास्ट में टी एच के बाद ई आएगा तब हम टी एच को द पढ़ेंगे। अगर आप सीधी सी बात करें तो लास्ट में T H E T H E आ जाए तब हम टी एच ई रहेगा तो टी एच को हम द पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? द। ई तो वैसे भी साइलेंट है, लेकिन आपको ध्यान रखना है। जैसे इसको हम बाथ नहीं पढ़ेंगे, हम इसको बेद द द पढ़ेंगे, यानी टी एच का द साउंड रहेगा। इसको ब्रीथ नहीं पढ़ेंगे, ब्रीद पढ़ेंगे, ब्रीद द साउंड रहेगा टी एच का। आगे देखते हैं कि अधिक अधिकतर शब्दों में, यानी मोस्टली ऐसा रहेगा, यदि किसी शब्द के आखिर में टी एच आएगा तो टी एच को थ पढ़ा जाएगा, यानी ज़्यादातर ऐसा रहेगा कि लास्ट में टी एच रहेगा तो टी एच को थ पढ़ा जाएगा। जैसे bath, tooth, path, cloth, both, earth. अब यहाँ पर देखेंगे अगर यहाँ पर ई लगा रहता तो इसको हम बाथ नहीं बेद पढ़ते और टी एच का उच्चारण द रहता। ये इससे पहले वाला रूल आ गया कि टी एच ई के बाद में ई। अब यहाँ पर भी, यहाँ पर अगर हम ई लिखते तो हम क्लोथ नहीं पढ़ते, हम क्लोथ द पढ़ते टी एच को। तो इस तरीके से ये रूल था कि लास्ट में अधिकतर स्पेलिंग्स में टी एच रहेगा, आखिर में वर्ड के किसी इंग्लिश के स्पेलिंग में तो टी एच को थ पढ़ेंगे। लेकिन कुछ एक्सेप्शंस अपवाद भी रहते हैं, वो स्पेलिंग्स जो है रूल को फॉलो नहीं करती। जैसे विद है और पैथेटिक है, विद द पढ़ा जा रहा है, लास्ट में आ रहा है तो भी हम द पढ़ रहे हैं। और पहले हमने रूल देखा था कि मिडल में बीच में आएगा और दोनों तरफ क्या रहेंगे, दो वाउल लेटर रहेंगे, तो ए भी है ई भी है, लेकिन फिर भी हम पैथेटिक थ पढ़ रहे हैं। यहाँ पर क्या था, दोनों तरफ अगर जो है वाउल लेटर रहेगा तो हम टी एच को द पढ़ेंगे। ये रहा रूल कि हम टी एच को यहाँ पर देखिए द पढ़ेंगे, जैसे मदर, फादर, वेदर। लेकिन यहाँ पैथेटिक है, टी एच को थ पढ़ रहे हैं हम इसमें पैथेटिक में। तो स्पेलिंग्स में, कुछ स्पेलिंग्स में जो है अपवाद भी रहेगा, मतलब कि वहाँ पर रूल फॉलो नहीं होगा, लेकिन अधिकांश अधिकतर जो है स्पेलिंग्स रूल को फॉलो करती है। शन साउंड से रिलेटेड स्पेलिंग्स को किस तरीके से प्रोनाउंस करें, स्पेलिंग्स तो रहेगी ही रहेगी, लेकिन मेन जो है प्रोनाउंसिएशन यहाँ पर मैं बताऊंगी कि ये जो एस आई ओ एन है इसका उच्चारण शन भी रहता है और इसका उच्चारण जन भी रहता है। तो कहाँ पर हम एस आई ओ एन को शन पढ़ें और कौन सी स्पेलिंग में एस आई ओ एन को जन पढ़ें, तो ये है शन और ये जन साउंड। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसके रूल्स को पढ़ना। तो यहाँ पर रूल है कि किसी शब्द में शन साउंड से पहले लेटर एल, ये है लेटर एल और लेटर एन, या तो एल या एन आएगा तो हम वहाँ पर जो एस आई ओ एन रहेगा उसको हम शन प्रोनाउंस करेंगे। तो ये है रूल पहला। एस आई ओ एन से पहले, जैसे कि एस आई ओ एन है, इससे पहले यहाँ पर या तो एल हो या फिर एन हो, इन दोनों में से एक लेटर रहेगा। तो ये है एग्जाम्पल। यहाँ पर देखें सभी में एस आई ओ एन दे रखा है, तो हमें कैसे पता रहेगा कि इसे हम शन पढ़ें या जन पढ़ें। तो यहाँ पर एल या एन है एस आई ओ एन से पहले, तो यहाँ पर हम इस एस आई ओ एन को शन पढ़ेंगे। जैसे कि कंपल्शन, तो कंपल्जन नहीं पढ़ेंगे, शन इसका साउंड रहेगा। जैसे compulsion, extension, extension, expansion, expansion, mention, mention, suspension, suspension. तो यही तरीका है, सारी की सारी स्पेलिंग्स बड़ी भी है, जैसे हम प्रोनाउंस कर रहे हैं वैसे ही आप इन स्पेलिंग्स को लिख भी सकते हैं, मतलब करेक्ट स्पेलिंग को लिख सकते हैं सही तरीके से बिना किसी मिस्टेक के। ये है expulsion, expulsion, apprehension, apprehension, pension, pension, compre, comprehension, comprehension. तो इन बड़ी स्पेलिंग को आप डिवाइड करके पढ़ने की भी कोशिश कर सकते हैं, क्योंकि ये बड़ी बड़ी ही स्पेलिंग है, बड़े बड़े शब्द हैं, बड़े बड़े वर्ड्स हैं, तो इनको इसी तरीके से आप पढ़ने की भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो रूल आपको समझ में आ गया कि एस आई ओ एन से बिफोर यानी कि पहले या तो लेटर एल रहेगा या लेटर एन रहेगा, तो हम एस आई ओ एन को शन पढ़ेंगे, शन।
चलिए नेक्स्ट रूल की तरफ बढ़ते हैं। यदि किसी शब्द में एस आई ओ एन से पहले अर साउंड, अब आपको पता है कि अर साउंड जो है ई और आर का रहता है, अर साउंड, अर साउंड यहाँ पर ई आर का भी रहता है, आई आर का भी रहता है, लेकिन हम यहाँ पर बात कर रहे हैं ई आर की, या सिंपल आर लेटर भी रहेगा तो भी समझ सकते हैं। तो अर साउंड हो तब हम एस आई ओ एन को, ये जो एस आई ओ एन रहेगा इसको हम जन पढ़ेंगे, जन, जन प्रोनाउंस करेंगे। जैसे कि यहाँ पर देखिए सभी में एस आई ओ एन से पहले ई आर है जो रेड कलर में मार्क है, तो हम क्या पढ़ेंगे, एस आई ओ एन को शन नहीं पढ़ेंगे, जन पढ़ेंगे। अभी तक इससे पहले वाले रूल में हमने देखा था कि हमने एस आई ओ एन को शन पढ़ा था और यहाँ पर हम एस आई ओ एन को शन ना पढ़कर जन पढ़ रहे हैं। क्यों पढ़ रहे हैं, रूल आपको बता दिया। अर साउंड रहेगा तो अर साउंड, शन एस आई ओ एन से पहले अर साउंड, अर साउंड मतलब ई आर रहेगा तो। देखिए यहाँ पर डाइवर, डाइवर्जन को हम डाइवर्जन पढ़ेंगे, जन ना कि डाइवर्शन, डाइवर्जन। फिर यहाँ पर देखिए कन्वर्जन, कन्वर्जन वर, अर का साउंड आते ही एस आई ओ एन रहेगा आगे तो हम उसको जन पढ़ेंगे, कन्वर्जन। फिर यहाँ पर है इनवर्जन, इनवर्जन, यहाँ पर है इमर्जन, इमर्जन, इमर्जन। तो इस तरीके से ई आर का साउंड और उसके बाद में एस आई ओ एन आ रहा है तो हम जन पढ़ेंगे, ये वाला जन। चलिए नेक्स्ट रूल की तरफ बढ़ते हैं। यदि किसी वर्ड से पहले वाउल साउंड रहेगा या वाउल लेटर रहेगा, जैसे ये है ए ई आई ओ यू, ये पांचों वाउल लेटर्स, या आर, जैसे ई आर में था ना आर, सिंगल आर भी रह सकता है, तब हम एस आई ओ एन को जन प्रोनाउंस करेंगे, सेम एस आई ओ एन को जन प्रोनाउंस करेंगे, जन। चलिए स्पेलिंग्स देख लेते हैं यहाँ पर। अब यहाँ पर सभी में एस आई ओ एन से पहले कोई ना कोई वाउल लेटर है, कोई ना कोई वाउल लेटर है। यहाँ पर एक चीज़ और नोट रखनी है आपको, जो you sound रहेगा ना एस आई ओ एन से पहले, जैसे कि यहाँ पर है, अब ये जो यू है इसका साउंड ये यू रहेगा, साउंड यू है। अब जैसे आपको पता है यू को अ भी प्रोनाउंस करते हैं, अगर हम अ प्रोनाउंस करेंगे तो अ का साउंड वाउल साउंड है, स्वर जैसा इसका साउंड निकलता है अ। लेकिन अगर यहाँ पर यू आ रहा है तो ये साउंड करेगा यू, जो कि स्वर वाला साउंड नहीं है, कॉन्सोनेंट है। यह क्या होता है, कॉन्सोनेंट, तो साउंड भी यहाँ पर कॉन्सोनेंट वाला ही है, ये ध्यान रखना है। दूसरा, अगर वाउल लेटर ए रहेगा तो इसका जो साउंड रहेगा वो लॉन्ग रहेगा, यानी ए शॉर्ट नहीं रहेगा, ए लॉन्ग रहेगा। बस ये दो चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, उच्चारण में हेल्प करेगी। चलिए अब स्पेलिंग्स देख लेते हैं। जैसे यहाँ पर है ओक ए, ये है जन, ओकेजन, ओकेशन नहीं पढ़ेंगे, ओकेजन। समझ में आ गया, क्योंकि एस I U N से पहले वाउल लेटर है ए। फिर यहाँ पर देखें डिवीजन, डिवीजन बोलेंगे, डिवीजन नहीं बोलेंगे, श नहीं बोलेंगे, ज बोलेंगे, ये वाला ज, डिवीजन। फिर यहाँ पर है इल ल्यू, यहाँ पर देखिए इल, फिर यू, यू का साउंड आ रहा है यू के लिए, जो कि एक कॉन्सोनेंट वाला साउंड है, मतलब ये वाउल साउंड को प्रोड्यूस नहीं कर रहा है। इल्यूजन, इल्यूशन नहीं, इल्यूजन, ज साउंड। फिर देखिए टे, यहाँ पर है टेल ई विजन, टेलीविजन, क्या है? टेलीविजन, ज, ज साउंड है, आई है एस I U N से पहले। फिर है एक्स, एक्सप्लोजन, एक्सप्लोजन, एक्सप्लोजन। फिर यहाँ पर है कन, कंक्लूजन, कंक्लूजन, कंक्लूशन नहीं बोलेंगे, कंक्लूजन, ज साउंड। फिर यहाँ पर है डी सी जन, डिसीजन, डिसीजन नहीं, डिसीजन, डिसीजन। ये है विशन नहीं बोलेंगे, विजन, क्या है? विजन, विजन, शॉर्ट साउंड है आई का, विजन, विजन। फिर यहाँ पर है रिवीजन, रिवीजन, क्या है? रिवीजन, आई है एस I U N से पहले, इन सभी में आई है। अब यहाँ पर देखिए ये कनक्लू, you sound आ रहा है, मतलब यू का जो साउंड है ना वो यू, ये वाला साउंड दे रहा है यू। फिर यहाँ पर है रिवीजन हो गया, ये है कॉलीजन, कॉलीजन, क्या है? कॉलीजन, कॉलीजन। अब ध्यान रखें कि अब ब्रेक करना मैंने बताया बड़ी स्पेलिंग्स को किस तरीके से ब्रेक करते हैं, तो ये जो है सारी की सारी बड़ी स्पेलिंग्स है, इनको ब्रेक करके आप पढ़ने की भी कोशिश कर सकते हैं। साथ ही साथ मैं साउंड तो बता ही रही हूँ कि कहाँ पर हम एस I N को जन पढ़ेंगे, कहाँ पर हम एस I U N को शन पढ़ेंगे, और क्या एक्सेप्शन है, अपवाद है जहाँ पर रूल जो है वो नहीं फॉलो होंगे, वो स्पेलिंग्स भी यहाँ पर आपको नज़र आएगी। चलिए अब नेक्स्ट यहाँ पर देख लेते हैं, एक्सेप्शंस आ गई है, अपवाद। देखिए यदि कोई base word M I T से एंड हो, बेस वर्ड कोई स्पेलिंग है, मुख्य जो स्पेलिंग है, मुख्य शब्द है, मेन शब्द, वहाँ पर ये स्पेलिंग रहेगी, लास्ट में एम आई टी से एंड होगी ये स्पेलिंग, एंड में ये रहेगा। तो एम आई टी में लेटर टी और एस में टी को, ये जो लास्ट में टी रहेगा ना, इसको हम एस में रिप्लेस कर देंगे, एस में बदल देंगे, एस में चेंज कर देंगे। किसको? एम आई टी के इस टी को हम एस में बदल देंगे।
और फिर एस आई ओ एन, ये जो है ना एस आई ओ एन, ये सफिक्स हम ऐड कर देंगे, एस आई ओ एन को हम ऐड कर देंगे। चलिए देख लेते हैं स्पेलिंग्स। यहाँ पर देखें, सबसे पहले है ये स्पेलिंग्स को ऐड करना है। जैसे ये स्पेलिंग है, इसमें एस आई ओ एन को ऐड किया, साउंड इसका शन रहेगा, ये मैंने मेंशन कर दिया है। तो कैसे स्पेलिंग बन रही है, जैसे कि ये है कमिट, क्या है कमिट, बेस वर्ड है, मुख्य शब्द है। अब हम इसके अंदर जो है सफिक्स, सफिक्स का मतलब होता है जो पीछे शब्द जोड़ा जाता है, ये जो स्पेलिंग रहेगी इसके जो पीछे सब शब्द जोड़ा जाता है तो उसको तो बोलते हैं सफिक्स, और जो शुरू में जोड़ा जाता है स्टार्टिंग में ही उसको बोलते हैं प्रीफिक्स। प्रीफिक्स और सफिक्स, इनको जोड़कर एक सही स्पेलिंग बनाई जाती है, करेक्ट स्पेलिंग। जैसे ये कमिट है, कमिट में हमको एस आई ओ एन जोड़ना है, यानी कि कमिट का हमको कमीशन बनाना है। तो कैसे बना है देखें, कमिट यानी इस टी को बदल दिया है एस में, तो ये हो गया कम मी और शन, एस आई ओ एन। अब यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि ये जो डबल एस है और फिर आई ओ एन है, इस सभी को हम शन प्रोनाउंस कर रहे हैं, कमीशन, कमीशन, कमीशन। चलिए फिर देखें, यहाँ है एडमिट, एडमिट, तो एडमिट से बनेगा शब्द जहाँ पर हम जो है सफिक्स जोड़ेंगे एस आई ओ एन, तो एडमिट से एड मी शन, एडमिशन, एडमिशन, तो यहाँ पर शन साउंड आ रहा है एस आई ओ एन के लिए। और एडमिट में हमने कैसे S I S I O N को ऐड किया है, मतलब टी को हमने रिप्लेस कर दिया एस में, फिर एस आई ओ एन जोड़ दिया है, तो एडमिशन बन गया। यहाँ पर डबल एस भी आ रहा है। तो ये आप करेक्ट जब स्पेलिंग लिखना चाहें तो इस तरीके से आप बेस वर्ड से कैसे हमने सफिक्स जोड़कर उस सही स्पेलिंग को बनाया है, तो ये स्पेलिंग आप याद रख सकते हैं। प्रोनाउंसिएशन भी है, साथ ही साथ स्पेलिंग को कैसे पढ़ा जाता है, साथ ही साथ स्पेलिंग को कैसे सही लिखा जाता है करेक्ट वे से। फिर देखिए यहाँ पर सबमिट, क्या है सबमिट, सबमिट एक बेस वर्ड है, मुख्य शब्द है। सबमिट में अगर हमने S I O N suffix को जोड़ना है तो कैसे जोड़ेंगे, एम आई टी से एंड हो रहा है तो टी को हम बदल देंगे एस में, किसमें बदल देंगे, एस में बदल देंगे, फिर शन जोड़ देंगे, यानी कि एस जो है वहाँ पर डबल एस बन जाएगा। जब आप सबमिशन के स्पेलिंग लिखें, ये है सबमिशन, सबमिशन, तो ये स्पेलिंग लिखें तो आप कभी भी एक एस नहीं लिखेंगे। अगर आपने ये रूल को फॉलो किया है तो आप क्या करेंगे, सबमिट से सबमिशन बना है तो यहाँ पर टी रिप्लेस हुआ है एस में, तो सबमिशन में आप डबल एस ज़रूर लिखेंगे इस रूल के अकॉर्डिंग।
चलिए अब नेक्स्ट रूल की तरफ बढ़ते हैं। कमिट से कमीशन बन गया, एडमिट से एडमिशन बन गया, सबमिट से सबमिशन बन गया। तो किस तरीके से स्पेलिंग को प्रोनाउंस किया, पढ़ा सही वे से, ये आपने सीखा। नेक्स्ट देखें, यदि कोई बेस वर्ड जैसे मुख्य शब्द है डबल एस से, उसके लास्ट में डबल एस, डबल एस से एंडिंग रहती है, तब हम आई ओ एन शब्द के लास्ट में, ये जो डबल एस रहेगा इसके लास्ट में आई ओ एन जोड़ देंगे, ऐड कर देंगे और साउंड रहेगा शन, साउंड इसका शन ही रहेगा। जैसे कि यहाँ पर है डिस्कस, ये सभी डिस्कस हो गया, डिस्कस हो गया, तो डिस्कस डबल एस से एंड ओ हो रहा है, तो डिस्कशन, डिस्कशन, डिस्कशन ऐसे, ये मेन शब्द है, मुख्य शब्द है, बेस वर्ड है। डिस्कस से बना डिस्कशन। फिर है यहाँ पर डिप्रेस, डिप्रेस, तो डिप्रेशन, डिप्रेस से डिप्रेशन बना, तो कैसे बना डिप्रेशन, यानी कि डबल एस के बाद में S I O N add कर दिया है, कोई भी रिमूव नहीं हुआ है यहाँ पर डबल एस। ये है रेसेस, रेसेस से रेसेशन, रेसेशन। फिर देखें प्रोफेस, प्रोफेस से प्रोफेशन, प्रोफेशन, श, श, यहाँ पर शन साउंड प्रोड्यूस हो रहा है double S I O N के लिए। फिर देखिए मिस, मिस से बना miss, mission, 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 mission नहीं मिशन, तो यहाँ पर भी क्या है डबल एस है, फिर आई ओ एन ऐड कर दिया, तो मिस से बना मिशन। तो इस तरीके से आप ध्यान रखें कैसे डिस्कशन का निर्माण हुआ है, कैसे ये डिस्कशन बना है, डिप्रेशन, रिसेशन, प्रोफेशन, मिशन, तो इन स्पेलिंग से हमने कैसे बनाया, यहाँ पर भी डबल एस है। चलिए ये भी आपको रूल भी समझ में आ गया, स्पेलिंग्स भी आपको लिखनी आ गया और प्रोनाउंसिएशन भी आ गया। अब नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे, यहाँ पर देखेंगे T I O N, T I O N को भी हम शन पढ़ते हैं। रूल देखेंगे इसका कि किसी वर्ब में टी आई ओ एन शन प्रोनाउंसिएशन है इसका, कब ऐड करेंगे, यानी कोई English की स्पेलिंग है तो हम जैसे एस आई ओ एन को तो पढ़ा कि डिस्कस से डिस्कशन बन, बन गया, तो सारे शब्द और सारी जो स्पेलिंग्स है, वर्ड है, वो भी आपके सामने आ गए, तो सही स्पेलिंग के साथ वो प्रोनाउंसिएशन भी आपका इम्प्रूव हो गया, स्पेलिंग जो है सही तरीके से लिखना भी आपको आ गया है। कंप्लीट एग्जाम्पल्स यहाँ पर मैंने दे दिए हैं। अब टी आई ओ एन को कब ऐड करेंगे, देखिए जब किसी वर्ब को नाउन बनाना हो, कोई वर्ब होगी, वर्ब का मतलब क्या होता है, क्रिया, कोई काम, एक्शन रहता है, जहाँ पर कोई क्रिया जो होती है वो कुछ एक्ट करती है। और नाउन, नाउन का मतलब किसी भी जो भी आपके आसपास है उसका नाम, उसको बोलते हैं नाउन। हिंदी में इसको हम बोलते हैं संज्ञा। नाउन बनाना हो तब हम टी आई ओ एन को उस वर्ड के साथ ऐड कर देते हैं। जैसे कैसे, यहाँ पर देखें, ये वर्ब दे रखी है इस टेबल में और यहाँ पर नीचे नाउन है। मतलब ये जो वर्ब है ना, इसमें तो जो काम है वो एक्ट जो एक्शन होता है, जैसे एजुकेट करना, किसी को शिक्षित करना, ये क्रिया है, काम है। एजुकेट वर्ब है। एजुकेट क्या है? वर्ब है। टी ई से एंड हो रही है सभी, ये सभी टी ई से एंड हो रही है। एजुकेट हो गया, फिर यहाँ पर इनोवेट हो गया, ऑपरेट हो गया, पॉपुलेट हो गया, इवेल्युएट हो गया। क्या है ये? इवेल्युएट। अब यहाँ पर ये सभी टी ई से एंड हो रही है तो सभी वर्ब है। इस तरीके से पहचान भी सक, सकते हैं आप, आइडेंटिफाई भी कर सकते हैं। अब इसके बाद में हमको क्या जोड़ना है, टी ई को, टी ई को यहाँ पर रिप्लेस कर देना है। यहाँ पर लिखा है, देख सकते हैं रूल में, टी ई को हम जो है टी आई ओ एन में रिप्लेस कर देंगे। यानी टी तो ऑलरेडी है, लेकिन ऐसे ही समझ ले कि टी ई को बदल दिया हमने टी आई ओ एन में, और वो क्या बनकर आ गई, वो शब्द हमारे सामने क्या बनकर आ गया, नाउन बनकर आ गया, संज्ञा बनकर आ गया। देखिए एजुकेट से एजुकेशन, क्या है, एजुकेशन, शन। अब इसको हम शन पढ़ रहे हैं तो ऐसे भी आप समझ सकते हैं। इनोवेट से इनोवेशन, इनोवेट से इनोवेशन, ऑपरेट से ऑपरेशन, पॉपुलेट से पॉपुलेशन, क्या है, पॉपुलेशन, इवैल्यूएट से इवैल्यूएशन, इवैल्यूएशन। तो इस तरीके से आप साथ ही साथ स्पेलिंग को पढ़ना भी सीखें। और टी ई को हमने शन में रिप्लेस किया है तो कैसे टी आई ओ एन निकल कर आया है, कैसे वो शब्द नाउन बन गया है, कैसे हमने वर्ब को चेंज किया नाउन में शन लगाकर, टी आई ओ एन को लगाकर। तो इनको प्रोनाउंस करना सीखें, सही स्पेलिंग को लिखना सीखें और पढ़ना भी सीखें, क्योंकि ये भी बड़ी स्पेलिंग्स हैं। चलिए अब आगे चलते हैं। आगे क्या है कि सी आई ए एन, अब यहाँ पर क्या है, ये तो समझ में आ गया कि टी आई ओ एन को ऐड हमने कैसे किया इससे पिछले रूल में, लेकिन जो ये सी आई ए एन है इसको भी हम शन पढ़ते हैं, इसको शियन, करेक्ट जो उच्चारण है वो शन ही है, शियन नहीं, शन एकदम करेक्ट उच्चारण है। वर्ड्स ओनली यूज ऑक्यूपेशन और जॉब। अगर हम बात करते हैं ऑक्यूपेशन की, अगर हम बात करते हैं जॉब की, ऑक्यूपेशन और जॉब के, जॉब वाले शब्दों में ही इस जो है इसका यूज़ होगा। अब कैसे यूज़ होगा सी आई ए एन का, जिसको हम शन पढ़ते हैं। जैसे कि यहाँ पर म्यूज़िक है, ठीक है, म्यूज़िक, म्यूज़िक है। अब इसको हमें किसी काम में बदलना है, किसी की नौकरी में बदलना है, उस शब्द में बदलना है, तो म्यूज़िक, जो म्यूज़िक होता है, संगीतकार बोलते हैं जो म्यूज़िक गाना गाता है उसको, तो म्यूज़िक यानी कि गाना गाने वाले की जॉब, उसकी नौकरी, उसका पेशा क्या हो गया कि वो म्यूजिशियन है। क्या है वो? म्यूजिशियन। तो म्यूजिशियन ना बोल के म्यूजिशियन बोलेंगे, यानी कि सी आई ए एन का उच्चारण शन करके हो गया है। और स्पेलिंग भी हम इस शन के लिए सी आई ए एन लिखेंगे। अब ऐड करते समय आपको पता चल जाएगी कि जॉब की बात हो रही है, किसी ऑक्यूपेशन की बात हो रही है, किसी की नौकरी है, किसी का पेशा है।
ये हो गया म्यूजिशियन। फिर यहाँ पर मैजिक है, मैजिक का मतलब जादू। अब जो दिखाता है जादू उसका पेशा, जो मैजिक दिखाता है वो क्या हो गया, मैजिशियन। मैजिशियन, मैजिशियन ना बोल के मैजिशियन बोले, मैजिशियन करेक्ट उच्चारण यही है। फिर है पॉलिटिक्स से हमने इसको कन्वर्ट किया ऑक्यूपेशन में, जॉब में, तो पॉलिटिशियन, पॉलिटिशियन क्या है, पॉलिटिशियन। फिर यहाँ पर है इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिक यानी ई का उच्चारण जो करेक्ट है वो ए ही पड़ेगा, इलेक्ट्रिक भी प्रोनाउंस कर देते हैं तो ऐसे भी कर सकते हैं। इलेक्ट्रिक का इलेक्ट्रीशियन, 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 इस तरीके से आप स्पेलिंग को डिवाइड करके, जैसे मैंने ब्रेक करना बताया तो वैसे डिवाइड कर सकते हैं। और प्रत्येक जो ये जो हिस्सा है, पार्ट है, इसमें एक वाउल लेटर ज़रूर होना चाहिए, ए ई आई ओ यू में से। फिर देखिए फिजिक्स से, फिजिक्स से फिजिशियन, फिजिशियन, तो शन साउंड आ रहा है और क्यों आ रहा है ये आपको पता चल गया, सही स्पेलिंग को यहाँ पर लिखना आ गया। तो इस तरीके से आप जो है प्रैक्टिस कर सकते हैं, उच्चारण की भी, रूल्स के साथ साथ प्रोनाउंसिएशन की भी और सही स्पेलिंग लिखने की भी। ये इसमें आप सीखने वाले हैं डब्लू के उच्चारण के नियम, और इसके बाद एक और रूल हम देखेंगे जो शल का है वो रूल, वो आगे डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ डब्लू का जो उच्चारण है उसके नियम देख लेते हैं कि डब्लू को हम किस तरीके से प्रोनाउंस करते हैं। डब्लू का जो उच्चारण रहेगा ना वो तीन तरीके से रहेगा। डब्लू को व करके भी पढ़ते हैं, डब्लू को वे करके भी पढ़ते हैं, डब्लू को वै करके भी पढ़ते हैं। जो सबसे ज़्यादा English में स्पेलिंग्स यूज़ होती है डब्लू यानी ए का जो कॉम्बिनेशन है साथ में रहेगा, इसको मैं आगे बताऊंगी। तो व करके जो डब्लू को पढ़ा जाता है ये अधिकतर स्पेलिंग, अधिकांश स्पेलिंग्स आपको मिलेगी, मैक्सिमम रहेगी। फिर इसके बाद में वे वाली आ जाएगी और बिल्कुल कम रहेगी वो वै वाला जो उच्चारण है वै करके, ये मिनिमम बहुत कम स्पेलिंग्स रहेगी, बहुत कम देखने को मिलेगी। इसकी लिस्ट मैं बता दूंगी, चार पांच ही स्पेलिंग्स रहेगी। तो चलिए सबसे पहले हम देख लेते हैं कि वो वाले स्पेलिंग्स यानी डब्लू ए का कॉम्बिनेशन रहेगा, इसकी वो साउंड इसका रहेगा। अब इसका रूल भी यही है कि जब किसी English के वर्ड में डब्लू के बाद ए यानी ये वाला कॉम्बिनेशन आ जाए तो हम डब्लू ए को वो पढ़ेंगे। यानी जब भी कोई English की स्पेलिंग आएगी उसमें डब्लू के बाद ए आ जाए तो हम प्रोनाउंस करेंगे वो करके। अब जब भी आप स्पेलिंग लिखेंगे वो करके साउंड आएगा, वो करके साउंड आएगा तो डब्लू ए लिखेंगे। देखिए यहाँ पर स्टार्टिंग में आपको डब्लू ए नज़र आ रहा है, वो का उच्चारण आते ही एक तो स्पेलिंग आप लिख सकते हैं कि वो के लिए डब्लू ए और उच्चारण भी यहाँ पर मैं बता रही हूँ। तो इनको हम सारे स्पेलिंग को एक बार प्रोनाउंस कर कर देख लेंगे। यहाँ पर सभी स्पेलिंग में डब्लू के बाद ए है और हम वो करके प्रोनाउंस कर रहे हैं। जैसे कि यहाँ पर है डब्लू ए वो ज़, इस एस को हमने ज पढ़ा है क्योंकि इसका रूल भी मैंने बताया कि एस से पहले बिफोर जो है वाउल लेटर्स आ जाए वॉज, तो यहाँ पर ए जो है वाउल लेटर है, वाउल साउंड है, तो इसलिए हमने एस को ज पढ़ा, वॉज हो गया। फिर यहाँ पर है वॉर, क्या है वॉर, अब इसको वॉर पढ़ेंगे, इसको वार नहीं पढ़ेंगे, वॉर हो गया। और करके, यानी ए आर का उच्चारण यहाँ पर और करके हो रहा है, लेकिन ये डब्लू के साथ ए कनेक्ट है, ऐसे भी आप समझ सकते हैं। फिर है यहाँ पर वॉन्ट, क्या है वॉन्ट, और एन और टी के कॉम्बिनेशन वाली स्पेलिंग्स भी मैंने आपको बताई है। वॉन्ट, आधा न और ट, टी का उच्चारण वॉन्ट। फिर यहाँ पर है वाटर, क्या है वाटर, what अर वाटर। फिर ये है watch, watch, T C H का उच्चारण च है, साथ में वॉच हो गया। वार्ड हो गया, आर डी वाला कॉम्बिनेशन है लास्ट में, वार्ड हो गया। वार्ड अन, यहाँ पर वार्डन है, वार्ड अन, वार्डन। फिर ये है वॉल, क्या है वॉल, वॉलेट, वॉलेट हो गया, वॉर्म हो गया, वॉर्मथ, वॉर्न, वार्निंग, तो वॉ करके साउंड आ रहा है, वॉक, एल के वाला कॉम्बिनेशन है लास्ट में, वॉक, वॉक के बाद में वॉस्प, एस पी है लास्ट में, वॉस्प। फिर है स्वॉन, स्वॉन, स्वॉलो, स्वॉलो का मतलब होता है यहाँ पर निगलना, स्वॉलो कर लेना, कोई चीज़ निगल लेना। ये है स्वॉप, स्वॉप, ये स्वॉप, यहाँ पर डब्लू ए, ये डब-, डब्लू के साथ एस कनेक्ट है, आधे स के रूप में इसके साथ साउंड कर देगा, और ये डब्लू ए का कॉम्बिनेशन भी है तो स्वॉ बन गया, एस साथ में लग गया तो स्वॉ, स्वॉप, स्वॉप। ये है वॉन्ड, वॉन्ड लास्ट में एन डी है, एन डी का कॉम्बिनेशन रहता है वॉन्ड। ये है वॉन्डर, वॉन्डर, जैसे वार्डन था ये वॉन्डर है। ये है वारंटी, वारंटी नहीं बोलेंगे इसको, इसीलिए वारंटी बोलेंगे। वारंट है ये, वारंट है, ये वारंटी है, यहाँ पर वाई लगा है तो वारंटी, ये वारंट हो गया, वारंटी या वारंटी नहीं बोलेंगे। ये है वालनट, इसको भी नहीं पढ़ेंगे, इसको पढ़ेंगे वॉलनट। तो इस तरीके से सारी जो स्पेलिंग लिस्ट है जिसमें डब्लू के साथ ए कनेक्ट है और इसका उच्चारण हम वा ना करके वो करते हैं, जैसे यहाँ पर हिंदी में लिखा है। तो इन सारे स्पेलिंग्स को आप पढ़कर प्रैक्टिस कर सकते हैं। ये है डब्लू ए वाले स्पेलिंग जहाँ पर उच्चारण हो रहा है वो, क्योंकि डब्लू के बाद में ए लिखा है। अगला रूल देखेंगे, यानी कि अगला जो इसका उच्चारण है या रूल है डब्लू ए, ये वे साउंड रूल है। यहाँ पर वे यानी डब्लू ए को हम वे क्यों पढ़ते हैं, कब पढ़ते हैं, English के किसी भी वर्ड में जब डब्लू के बाद आई लिखा रहेगा तो हम वे पढ़ेंगे।
तो पहला रूल क्या है कि डब्लू के बाद आई लिखा रहेगा तो हम वे पढ़ेंगे, यानी डब्लू डब्लू आ जाएगा, फिर ए आई आ जाएगा ये। और डब्लू के बाद में वाई लिखा होगा और डब्लू ए वाई होगा तो भी हम वे पढ़ेंगे। फिर अगला है, दो तो समझ में आ गया कि डब्लू ए के बाद में आई रहेगा तो हम वे पढ़ेंगे, डब्लू ए के बाद में वाई लिखा रहेगा तो हम ए पढ़ेंगे। दूसरा है कि डब्लू ए रहेगा फिर कॉन्सोनेंट आ जाएगा यहाँ पर डब्लू ए के बाद में जो भी व्यंजन है ना कॉन्सोनेंट वो, और लास्ट में साइलेंट ई वाला जो कॉम्बिनेशन रहता है वो वाला, यानी साइलेंट ई आता है तो भी हम क्या करेंगे, वे पढ़ेंगे। डब्लू ए के बाद में कोई कॉन्सोनेंट आ जाता है, डब्लू ए के बाद में कॉन्सोनेंट और फिर साइलेंट ई। तो ये तीन रूल है वे पढ़ने के कि जब हम डब्लू ए को, डब्लू ए को वे पढ़ें। डब्लू ए को वो हमने अभी पढ़कर देखा, वहाँ पर आई या ये जो अभी लेटर्स बता रहे वो नहीं आ रहे थे, ना तो आई ना वाई। अब यहाँ पर इन स्पेलिंग्स में आएगा, इस लिस्ट में आएगा, देखेंगे तो सबसे पहले डब्लू के बाद में ए आई है, डब्लू के बाद में ए आई है, यहाँ पर डब्लू के बाद में ए वाई है, और यहाँ पर वो डब्लू के बाद में ए, डब्लू के बाद में ए, फिर ये सी का मतलब कॉन्सोनेंट, और लास्ट में साइलेंट ई, लास्ट में साइलेंट ई वाला कॉम्बिनेशन। अभी ये तीनों रूल मैंने बताया और तीनों रूल की लिस्ट है। तो सबसे पहले डब्लू के बाद में ए आई हमने पढ़ा वे, तो ये है व डब्लू ए, व ए ट, वेट। अब चाहे तो ये जो ए आई रहेगा ना, इसको भी ए पढ़ते हैं, ए पढ़ते हैं। फिर यहाँ पर डब्लू के लिए व आ गया और इसको ए पढ़ा तो ये ए ऊपर चला गया, ऐसे भी समझ सकते हैं। ये जो मात्रा है इस ऊपर चली गई। वेट हो गया, वेटर हो गया, वेट्रेस हो गया, फिर है वेल और वेस्ट, इस तरीके से वेट, वेटर, वेट्रेस, वेल और वेस्ट। तो इन स्पेलिंग्स की आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। यहाँ पर डब्लू वाला कॉम्बिनेशन है जिसके साथ में ए आई लगा और हम वे पढ़ रहे हैं। और वैसे भी हम जब वाउल वाले कॉम्बिनेशन में देखते हैं तो ए आई को ए पढ़ते हैं, मतलब एक तरीके से ये ए की मात्रा के रूप में ए आई का प्रयोग होता है। अब जब डब्लू का, जब सिंगल डब्लू का हम उच्चारण लेंगे तो वह साउंड करेगा सिंगल डब्लू। अगर डब्लू के बाद में ए आ रहा है तो वो करके साउंड करता है। सिंगल अगर हम बात करें तो वह करके साउंड करता है, तो वह नीचे आ गया और ए आई के लिए ऊपर मात्रा चली गई, ऐसे भी समझ सकते हैं। फिर आगे है, यहाँ पर भी जब ए वाई का कॉम्बिनेशन देखा था हमने प्रीवियस जो क्लासेस थी उनमें, तो ए वाई को भी ए करके यानी ए की मात्रा के रूप में ही प्रोनाउंस करते हैं। डब्लू हो गया तो इसके नीचे व करके आ गया, तो ऐसे यहाँ पर देखिए वे हो गया, ठीक है, वे अवे, स्वे, इस तरीके से ये स्पेलिंग्स है। फिर यहाँ पर देखेंगे सबसे पहले डब्लू के बाद में ए और ए आ गया, फिर कॉन्सोनेंट और फिर ई। ये कॉम्बिनेशन भी हमने जब पांचों वाउल लेटर्स थे उनका उच्चारण देखा था, उनका उच्चारण देखा था। लेकिन यहाँ पर जैसे ए ही है, ई नहीं है, आई नहीं है, ओ नहीं है, यू नहीं है, ए जो है वाउल लेटर वो है, तो डब्लू के साथ ए कनेक्ट है, ए का ही साथ है यहाँ पर डब्लू के साथ। जैसे कि सारे स्पेलिंग्स में दिख रहा है कि डब्लू ए का पेयर साथ में आ रहा है, चाहे वो पढ़ रहे हैं चाहे वे पढ़ रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए वेक हो गया, अवेक हो गया, वेस्ट हो गया, वेव, वेयर हाउस। तो यहाँ पर जो है ये दो स्पेलिंग्स का कनेक्शन है, तो यहाँ पर पहले वेयर फिर ये हाउस है, वेयर हाउस, इस तरीके से। तो यहाँ पर भी ए फिर आर कॉन्सोनेंट लास्ट में अगर देखा जाए स्पेलिंग को ब्रेक करते हैं तो ई लास्ट में आता है, तो वेयर हाउस। तो इस तरीके से ये सारे स्पेलिंग्स के आप प्रैक्टिस कर सकते हैं जहाँ पर डब्लू ए का कॉम्बिनेशन है और कब हम वे पढ़ रहे हैं, कब हम वो पढ़ रहे हैं। नेक्स्ट चलते हैं जो बहुत कम स्पेलिंग्स यूज़ में आती है और यहाँ पर ये वेज है, क्या है वेज, डब्लू के बाद में ए है, फिर जी कॉन्सोनेंट, ई यहाँ पर साइलेंट है। वेज, वेज का मतलब होता है मजदूरी जो होती है वो। अब यहाँ पर नोट रखें इन दो स्पेलिंग्स को, इनको रूल से कनेक्ट नहीं करें, इनको ऐसे ही मेमोराइज कर ले, याद कर लें। जैसे ये वाटर है, क्या है वाटर है, वाटर है, यहाँ पर ई आ रहा है तो कंफ्यूज ना हो, ई आ रहा है कि ए के बाद में टी कॉन्सोनेंट फिर ई आ रहा है, तो इसको आप ऐसे ही याद रख लें। वाटर हो गया, यहाँ पर डब्लू ए का कॉम्बिनेशन है तो हम वाटर वो पढ़ रहे हैं, ठीक है, यहाँ तक समझ में आ रहा है। तो इन दोनों स्पेलिंग को कनेक्ट कर लिया जाता है, तो इनको आप ऐसे मेमोराइज कर लें। जैसे यहाँ पर ये है डब्लू ए को, जैसे हमने शुरू में देखा कि वो पढ़ेंगे, यहाँ तो ठीक है वाटर पढ़ा डब्लू ए को, लेकिन ये स्पेलिंग आपको मेमोराइज रखनी है वेफर। इसको इसको वॉफर करके नहीं पढ़ रहे हैं कि डब्लू ए है हमने वो पढ़ दिया, नहीं, कुछ स्पेलिंग्स जो है रूल्स को फॉलो नहीं करती है, तो उनको आपको ऐसे ही याद करना पड़ता है। अब लास्ट में जो मिनिमम बहुत कम स्पेलिंग्स है डब्लू ए वे उच्चारण की, वे वे साउंड रूल्स, यहाँ पर देखें इंग्लिश के बहुत कम वर्ड्स है, यहाँ पर ओ है ए नहीं है, वर्ड्स होते हैं जहाँ पर हम डब्लू ए को वे पढ़ते हैं, बहुत कम होते हैं जिनको यहाँ पर मैंने बता रखा है। टोटल यहाँ पर फोर वर्ड्स होते हैं, इनको आप ऐसे ही प्रैक्टिस कर सकते हैं। जैसे इसको यहाँ पर डब्लू ए का कॉम्बिनेशन है, यहाँ पर भी डब्लू ए का, यहाँ पर भी डब्लू ए का, यहाँ पर भी डब्लू ए का। अब इस इनको हम वो करके नहीं पढ़ेंगे, इनका उच्चारण वै करके हो जाएगा। जैसे वैक्स हो गया, वैग हो गया, वैगन हो गया, स्वैम हो गया। ये इसको स्वाम नहीं पढ़ेंगे, इसको स्वैम, ये वाला साउंड आएगा, ए करके साउंड आएगा, स्वैम रहेगा। तो आप इन स्पेलिंग्स को ऐसे ही प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो यहाँ पर अभी तक मैंने बताया कि डब्लू ए का जो पेयर रहता है, या डब्लू के साथ में ए लग गया, फिर आई आ गया, या डब्लू के बाद में ए वाई आ गया, तो हम कैसे हम प्रोनाउंस कर रहे हैं। तीन जो है इसके उच्चारण रहते हैं डब्लू ए के। तो यहाँ पर रूल के साथ मैंने कंप्लीट वर्ड लिस्ट के साथ आपको बता दिया। अब नेक्स्ट रूल की तरफ बढ़ते हैं, जिसमें यहाँ पर है ये सी आई ए एल का कॉम्बिनेशन, सी आई ए एल और टी आई ए एल दोनों ही सेम साउंड प्रोड्यूस करते हैं, दोनों का जो उच्चारण सेम साउंड निकलता है। अब दोनों का साउंड क्या रहता है, शल, ये उच्चारण है इसका। सी आई ए एल को भी हम शल पढ़ते हैं, टी आई ए एल को भी हम शल पढ़ते हैं, लेकिन कब क्या कैसे पढ़ेंगे रूल्स के साथ, स्पेलिंग्स के साथ, एग्जाम्पल के साथ, हम पूरी लिस्ट के साथ देखने वाले हैं। तो एक चीज़ और ध्यान रखनी है कि इसको शियल करके भी प्रोनाउंस कर दिया जाता है, ये वाला शियल, जो कि करेक्ट उच्चारण नहीं होता, तो इसको हम शल करके प्रोनाउंस करेंगे, चाहे सी आई ए एल ए एल हो या टी आई ए एल हो, शल करके ही हम प्रोनाउंस करेंगे। तो यहाँ पर कन्फ्यूज़न जैसे मैंने बता दिया कि कौन से English के शब्द में कौन सा शल हम यूज़ करें। जब दोनों का साउंड शल है तो हम कहाँ पर टी आई ए एल लिखें, कहाँ पर हम सी आई ए एल लिखें, ये कन्फ्यूज़न है। तो ये कन्फ्यूज़न दूर दूर हो जाएगा अभी मैं रूल्स जब बताऊँगी। तो देखिए यहाँ पर रूल है, जो सी आई ए एल वाला शल है ना, वो वाउल के बाद आएगा, यानी कि सी आई ए एल वाला शल वाउल के बाद में, यानी यहाँ इसके जो है इससे पहले बिफोर, यहाँ पर जो वाउल लेटर है पांचों, या तो ए होगा, ई आई ओ you, in vowel letters के बाद ये आएगा। और ये टी आई ए एल वाला शल है ना, ये कॉन्सोनेंट के बाद में आएगा, यहाँ पर जो है कॉन्सोनेंट रहेगा, यहाँ कोई ना कोई कॉन्सोनेंट फिर टी आई ए एल लगेगा। तो ये जो इम्प्रूव कर सकते हैं जब आप स्पेलिंग लिखें तो कहाँ पर हम कौन सा शल लिखें, प्रोनाउंसिएशन सेम है लेकिन हम टी आई ए एल लिखें, सी आई ए एल लिखें, तो ये आपको हेल्प कर सकता है सही स्पेलिंग को लिखने में। और मोस्टली क्या होता है कि जो बड़ी स्पेलिंग्स होगी वहाँ पर वो शल लगा रहेगा, बड़ी स्पेलिंग्स होगी वहाँ पर शल रहेगा। तो उच्चारण, प्रोनाउंसिएशन, स्पेलिंग रूल सारा कुछ है। देखें यहाँ पर अब ये समझ में आ गया कि कॉन्सोनेंट के बाद में टी आई ए एल वाले शल को यूज़ करेंगे। अब एक चीज़ है, सी आई ए एल से पहले एक चीज़ याद रखनी कि रिमेंबर रखें, याद रखें क्या, जब सी आई ए एल से पहले वाउल लेटर से वाउल लेटर रहेगा ना इनसे पहले कोई ना कोई वाउल लेटर, तो थोड़ा सा उच्चारण के लिए आपको ध्यान रखना है। जैसे कि अगर ए ओ यू, ए ओ यू ये वाउल लेटर रहेंगे तो लॉन्ग साउंड बो, बोलना है। लॉन्ग साउंड का मतलब इनका नाम बोलना है। जैसे जैसे यहाँ पर रेट, ए का साउंड ए, मेट, और ओ का ले लें जैसे मोल, ओ ओ जैसे हम बोल रहे हैं, जैसे इसको इसके नाम से बोल रहे हैं, ए को हम ए इसका नाम बोल रहे हैं, ओ को हम ओ इसका नाम बोल रहे हैं, यू को हम यू यानी कि इसका नाम बोल रहे हैं, यानी कि ये साउंड से आपको बोलना है। कुछ एक्सेप्शंस है, कुछ आपको यू के साउंड में ध्यान रखना है, जो स्पेलिंग्स में बता दूंगी, वहाँ पर यू ना बोलकर ऊ बोला जाता है, ऊ है तो वो भी इसी का साउंड, जैसे यू एक हो गया शॉर्ट ऊ, ये यू का ही साउंड है लेकिन नाम से नहीं बोलते हैं। नेक्स्ट अगर ई आई रहेगा तो शॉर्ट साउंड हम प्रोनाउंस करेंगे, जैसे मैट, लेट, सिट, ये ई आई रहेगा तो सिट, बिट, इस तरीके से। चलिए यहाँ पर तो ये प्रोनाउंसिएशन की बात है, उच्चारण की, जो मैं साथ ही मैं आपको स्पेलिंग के साथ भी बता दूंगी अगर ये समझ में नहीं भी आया है तो। अब यहाँ पर देखेंगे वाउल और फिर plus C I A L वाला शल रहेगा। स्पेलिंग्स देखें यहाँ पर, इन सभी स्पेलिंग में आप देख रहे हैं कि सी आई ए एल लास्ट में है, शल साउंड इसका शल है, सी आई ए एल को शियल नहीं पढ़ेंगे, शल प्रोनाउंस करेंगे पहली चीज़। और सी आई ए एल से पहले आपको नज़र आ रहा है, जैसे यहाँ पर ओ है, वाउल लेटर है, ई है, ये भी वाउल है, फिर यहाँ पर आई है, ये भी वाउल है। तो इस तरीके से सी आई ए एल के शल से पहले एक वाउल लेटर है, इनको प्रोनाउंस कर देते हैं। यहाँ हो गया सोशल, सोशल, इसको सोशल प्रोनाउंस करेंगे, सोशियल नहीं करेंगे, सोशल हो गया। फिर ये है स्पै, एस पी ई, स्पै और शल, स्पेशल। आप इन स्पेलिंग्स को, ये बड़ी स्पेलिंग्स हैं, इन स्पेलिंग्स को ब्रेक करके तोड़ के पढ़ने की भी कोशिश कर सकते हैं। फिर ये है beneficial, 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 इस तरीके से भी आप ब्रेक कर सकते हैं, बैन ई फिशल, बेनिफिशियल, फी और शल, बेनिफिशियल। फिर ये है यहाँ पर जू, जुडिशल, जुडिशल, तो यहाँ पर जुडिशल करके साउंड आ रहा है, जुडिशियल नहीं पढ़ेंगे, जुडिशल, क्या पढ़ेंगे, जुडिशल। नेक्स्ट देखते हैं, ये है of E shall, official, of E shall, official. फिर आगे है आर्ट ई फी शल, आर्टिफिशियल, आर्ट ई फी शल, आर्टिफिशियल। नेक्स्ट है आर्टिफिशियल, इस तरीके से पढ़ सकते हैं, आर्टिफिशियल, आर्टिफिशियल, ऐसे ब्रेक कर सकते हैं, इसको तोड़ सकते हैं स्पेलिंग को। फिर यहाँ पर है रे, रे शल, रेशल, रेशल। फिर है सुपरफिशियल, सुपरफिशियल, सुपरफिशियल। यहाँ पर भी आई है, सी आई ए एल से पहले अनऑफिशियल, अनऑफिशियल, अनऑफिशियल। फिर है ये फेशियल नहीं, फेशियल, फेशियल, फेशियल नहीं, फेशियल। स्पै, यहाँ पर है स्पेशली, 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 स्पेशियली नहीं बोलेंगे, specially, specially, special, C I A L का साउंड श और फिर एल वाई ली, स्पेशली, स्पेशली, स्पेशली। ब्रेक भी करेंगे तो स्पेशली, इस तरीके से हम तीन भागों में डिवाइड कर देंगे इसको, तीन पार्ट्स में। यहाँ पे है ये सेक्री, इसको सेक्रीफाइशल नहीं पढ़ेंगे, सेक्रीफिशल, सेक्रीफिशल, सेक्रीफिशल। चलिए इन स्पेलिंग्स की आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। फिर से एक बार प्रोनाउंस कर देती हूँ। Social, special, beneficial, judicial, official, artificial, racial, superficial, unofficial, facial, specially, specially, श साउंड आ जाएगा, स्पेशियली नहीं, स्पेशली, सेक्रीफिशल, सेक्रीफाइशल नहीं, सेक्रीफिशल। तो इस तरीके से इनकी प्रैक्टिस आप कर सकते हैं। यहाँ पर एक है स्पेलिंग, जैसे यहाँ पर क्रूशल, जैसे जुडिशल थी वैसे ही क्रूशल, यानी ऊ का साउंड ये प्रोनाउंस कर रही है, ऊ का साउंड कह सकते हैं ये वाला, ये जैसे हिंदी में ऊ लिखा है तो ये ऊ का साउंड, क्रूशल, क्रूशल और जुडिशल। नेक्स्ट देख लेते हैं कुछ एक्सेप्शंस। यहाँ पर एक्सेप्शंस ये है कि सी आई ए एल से पहले यहाँ पर कॉन्सोनेंट है। क्या है? सी आई ए एल से पहले इन स्पेलिंग्स में देखेंगे तो कॉन्सोनेंट है, लेकिन अभी हमने रूल में पढ़ा कि सी आई ए एल से पहले वाउल लेटर होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर कॉन्सोनेंट है। तो चलिए इन स्पेलिंग्स को क्या करना है, एक्सेप्शंस रहती है, अपवाद रहते हैं, तो इन स्पेलिंग्स को आपको ऐसे ही कुछ स्पेलिंग्स को याद रखना पड़ता है। एक दो बार रीडिंग कर, करने के बाद वो, पढ़ने के बाद वो याद हो जाते हैं, रूल्स को ये फॉलो नहीं करते। जैसे फाइनेंस, फाइनेंस से बना फाइनेंशियल, फाइनेंशियल देख सकते हैं, फाइनेंस फिर फाइनेंशियल। यहाँ पर सी ई है, यहाँ पर सी ई जो लास्ट में है, यहाँ पर सी तक तो है लेकिन सी आई ए एल हो गया है शल, अगर हम शल में जा रहे हैं तो शल वाली स्पेलिंग में। यहाँ पर हमने देखा कि ये है कॉमर्स, और जब कॉमर्स से हम इसको पढ़ेंगे कमर्शियल, कमर्शियल, कॉमर्शियल ना पढ़ के इसको प्रोनाउंस करें कमर्शियल, तो यहाँ पर कमर्शियल यानी सी आई ए एल से पहले एक जो आर है वो कॉन्सोनेंट है। कहने का मतलब है कि सी आई ए एल से पहले कॉन्सोनेंट है, इन स्पेलिंग्स को आप याद कर लें। प्रोनाउंसिएशन बता रही हूँ, कॉमर्स, कमर्शियल। फिर ये है प्रोविंस, प्रोविंस, इसको प्रोविंस करके भी पढ़ते हैं, तो आप प्रोविंस, प्रोविंस यानी प्र अ करके प्रोनाउंस कर दे, प्रोविंस से प्रोविंशियल, प्रोविंशियल, प्रोविंशियल। तो इस तरीके से इन स्पेलिंग्स को आप याद रख लें ऐसे ही, क्योंकि सी आई ए एल से पहले यहाँ पर कॉन्सोनेंट है। अब चलते हैं हम टी आई ए एल वाले शल साउंड पर। यहाँ पर टी आई ए एल से पहले बात की थी कि कॉन्सोनेंट रहेगा, तो यहाँ पर मोस्टली जो है कॉन्सोनेंट पी रहेगा, बहुत कम रहेगा, मोस्टली ज़्यादातर अधिक अधिकतर स्पेलिंग में एन रहेगा, फिर आर और बिल्कुल न के बराबर दो तीन स्पेलिंग्स में पी रहता है। तो यानी टी आई ए एल से पहले ये तीन मोस्टली कॉन्सोनेंट रहेंगे, बहुत ज़्यादा जो रहेगा एन रहेगा। स्पेलिंग्स की प्रैक्टिस कर लेते हैं। यहाँ पर जो है कॉन्सोनेंट है टी आई ए एल से पहले, तो सबसे पहले यहाँ पर है पोटेंशियल, पोटेंशियल हो गया, असेंशियल, फिर है सबस्टेंशियल, सब्सटेंशियल, यहाँ पर है रेजी, ये एस को हम ज पढ़ रहे हैं, रेजिडेंशियल, रेजिडेंशियल हो गया, प्रेजी, प्रेजिडेंशियल, यहाँ पर भी एस को हमने ज पढ़ा है क्योंकि एस से पहले ई है। तो इस तरीके से जो रूल्स है वो आपको उच्चारण में हेल्प कर देते हैं, एक करेक्ट उच्चारण में। प्रेजिडेंशियल हो गया। फिर यहाँ पर देखेंगे इनफ्लुएन, इन्फ्लुएंशियल, इन्फ्लुएंशियल हो गया, इन्फ्लुएंशियल, फ्लुएंशियल। फिर यहाँ पर है डिफरेंशियल, डिफरेंट, डिफ, डिफरेंशियल, डिफरेंशियल हो गया। फिर है कॉन्फिडेंशियल, कॉन्फिडेंशियल। तो इन स्पेलिंग्स को, ये बड़ी स्पेलिंग्स है, इनको जब आप प्रोनाउंस करें एक एक स्पेलिंग को, बड़ी स्पेलिंग को ले और ब्रेक करके इनको तोड़ के प्रोनाउंस करें, एक सीक्वेंस में ब्रेक करें और फिर इनको प्रोनाउंस करें। फिर देखें सी, सीक्वेंशियल, सीक्वेंशियल हो गया। अब यहाँ पर है कौन, कौन, अब इसको जी पढ़ेंगे या सी पढ़ेंगे क्योंकि एस से पहले जो है एन है, एस से पहले एन जो कि एक कॉन्सोनेंट है, तो हम एस को स पढ़ेंगे। कॉन्सीक्वेंशियल, कॉन्सीक्वेंशियल हो गया ये। तो ऐसे ब्रेक करें, पहले कौन सी, फिर क्वैन, फिर शल, तो ये डिवाइड कर लें इनको पार्ट्स में। फिर है सर कम स्टैन, सरकमस्टेंशियल, सरकमस्टेंशियल हो गया। फिर आगे चलते हैं प्रू, पी आर यू, प्रू डैन, प्रूडेंशियल हो गया। प्रियू नहीं पढ़ेंगे, प्रू, ऊ का साउंड मोस्टली ऊ का, यू का साउंड ऐसे, ऊ का साउंड रहेगा, प्रूडेंशियल हो गया। फिर आगे देखते हैं, ये है ref, ref, R E F E, referential, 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 ऐसे पढ़े रै फ रैंशल, पहले रैफ अ रैंशल, ब्रेक करके इसको प्रोनाउंस करें, शल हो गया लास्ट में। फिर है इन सबस्टैंशियल, इनसब्सटैंशियल हो गया, इन सबस्टैंशियल हो गया, इनसब्सटैंशियल। फिर यहाँ पर है एविडेंशियल, एविडेंशियल हो गया, एविडेंस से एविडेंशियल। अगली स्पेलिंग है क्री, सी आर ई, क्री हो गया, क्री। फिर डेंशियल, क्रीडेंशियल हो गया, credential. Mar, M A R, martial, martial, impartial, impartial हो गया। फिर इसको भी जैसे पार्शल बोलेंगे, पार्शियल नहीं बोलेंगे, पार्शल। एक पार्सल अलग होता है, ये पार्शल है, क्या है ये? पार्शल। नप, एन यू पी, नपशल, नपशल है। तो इस तरीके से ये बड़ी स्पेलिंग से इनको ब्रेक करके भी आप प्रोनाउंस कर सकते हैं। तो यहाँ पर रूल था कि हम कहाँ पर सी आई ए एल लिखें, कहाँ पर टी आई ए एल लिखें शल के उच्चारण के लिए। अब यहाँ पर कुछ स्पेलिंग्स है, एक्सेप्शंस वाली है, ये रूल्स को फॉलो नहीं करती, इनको आप ऐसे ही लर्न कर लें, याद कर लें, मेमोराइज कर लें। जैसे कि क्योंकि अगर सी आई ए एल से पहले यहाँ पर देखेंगे तो एक एन है, एन एक कॉन्सोनेंट है, व्यंजन, तो सी आई ए एल से पहले नियम के अनुसार एक वाउल लेटर आना चाहिए, लेकिन यहाँ पर एन आ रहा है, तो ये अपोजिट है, रूल के अनुसार नहीं है, रूल के अपोजिट है। तो इन स्पेलिंग्स को आप याद कर लें। जैसे कि ये है फाइनेंशियल हो गया, कमर्शियल हो गया, कमर्शियल, प्रोविंशियल, प्रोविंशियल हो गया, इनिशियल हो गया, इनिशियल हो गया, प्रोविंशियल। अब इसको प्रोविंशियल, प्र अ करके साउंड भी रहता है, तो प्रोविंशियल ये प्रोनाउंस कर लें आप, प्रोविंशियल, इनिशियल, प्रोविंशियल, इनिशियल। यहाँ पर है स्पेशल, स्पेशल, वो एक स्पेशल अलग होता है, ये स्पेशल अलग है। फिर यहाँ पर स्पेशल के बाद में देखें पलेशल, इसको पाला या ऐसे नहीं पढ़ेंगे, पलेशल ये इसका उच्चारण है, पलेशल है यहाँ पर। और ये जो स्पेलिंग है, ये जो स्पेलिंग है ये एकदम अलग है, यानी शल के लिए एस आई ए एल लिख रहे हैं, तो इसको आप ऐसे ही याद रखें। कॉन्ट्रोवर्शियल, कॉन्ट्रोवर्शियल, कंट्रोवर्शियल भी प्रोनाउंस करते हैं, कॉन्ट्रो करके भी, तो कॉन्ट्रो पढ़ दें या कंट्रो, तो कॉन्ट्रोवर्शियल, कॉन्ट्रोवर्शियल, कॉन्ट्रोवर्शियल या कंट्रोवर्शियल, इस तरीके से। तो यहाँ पर आपने देखा कि टी आई ए एल का यूज़ हम रूल के अनुसार कैसे करते हैं। कुछ स्पेलिंग्स जो है रूल को फॉलो नहीं करती, उनको आप ऐसे ही याद कर सकते हैं। उससे पहले डब्लू के तीन उच्चारण देखे हमने, और स्पेलिंग्स के साथ मोस्टली सारी स्पेलिंग्स यहाँ पर कवर भी हो जाती है। जो भी एग्जांपल्स दिए हैं स्पेलिंग्स के, तो इनकी आप प्रैक्टिस कर लेंगे तो उच्चारण में कोई परेशानी नहीं रहेगी, English के स्पेलिंग लिखने में भी नहीं रहेगी। तो आज की English के spelling rules प्रोनाउंसिएशन की क्लास में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।